गुड मॉर्निंग एंड नमस्कार डियर स्टूडेंट्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है ब्रांड न्यू मॉड्यूल में। आज से हम शुरू कर रहे हैं module number five, post independence India, अर्थात स्वतंत्रता पश्चात भारत। 1947 के बाद अगले 10, 15, 20 वर्षों में क्या-क्या हुआ, क्या-क्या चीजें बदली, वो सब हम स्टडी करेंगे इस बेहद खूबसूरत मॉड्यूल में। आज हमने हाफ सेंचुरी भी लगा ली है, तो भाई आप सबको बहुत बहुत बधाई। 50 लेक्चर पढ़ लिया आपने, 150 में से एक तिहाई course complete. So my dear students, आज हमारा पहला लेक्चर है INTEGRATION OF PRINCELY STATES, राजसी रियासतों का एकीकरण। सभी क्लासेस लाइव अटेंड करें, पावर ऑफ 10 के सेशंस और क्विजेस को सॉल्व करें। आने वाले संडे आपको अगला पावर ऑफ 10 मिलेगा। इस शनिवार शाम को बराबर 6 बजे डाउट क्लियरिंग सेशन होगा। सारे अच्छे से पढ़ें और रिवाइज करें। हमारे 4 मॉड्यूल कंप्लीट हो चुके हैं और आज से हम हमारा fifth module post independence India शुरू कर रहे हैं। इस मॉड्यूल में टोटल 9 लेक्चर्स होने वाले हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं, और यह मॉड्यूल नेक्स्ट वीकेंड तक कंप्लीट हो जाना चाहिए होपफुली। उसके बाद हम हमारे दो बड़े प्यारे मॉड्यूल इकोनॉमी के ओपन करेंगे, एक के पीछे एक, और फाइनली हम आ जाएँगे वर्ल्ड एंड इंडियन ज्योग्राफी पे। आखिरी मॉड्यूल है ancient and medieval Indian history, जो दिसंबर में आएगा। समझ गए भाई? तो ये है आपके 16 मॉड्यूल। पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया के 9 लेक्चर ध्यान से देख लें, बड़ा मजा आने वाला है। सबसे पहले integration of princely states, linguistic reorganisation of states and new states in India. ये तीनों मिलके आपको भारत का पूरा स्टेट स्ट्रक्चर अच्छे से समझा देंगे। भारत जब आजाद हुआ था उस वक्त वो एक बेहद कमजोर देश था जो 550 रियासतों और अंग्रेजों की प्रोविंसेस में बटा हुआ था। उसको आज के मॉडर्न शेप में लाना ये एक हरक्यूलियन टास्क था और इसमें देश विखंडित हो सकता था पूरी तरह से। बहुत स्मूथली बेहद कॉम्प्लेक्स प्रोसेस को हमारे फाउंडर फादर्स ने किनारे लगा दिया और इसलिए हम उन्हें सल्यूट करते हैं। इन 3 लेक्चर्स में वही सैल्यूट की प्रोसेस चलेगी।
उसके बाद हम आएँगे population issues, diversity in India, urbanisation in India. ये बिल्कुल आज के लिए कंटेम्प्ररी बेसिस पे इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं। उसके बाद हम आएँगे left wing extremism in India, वामपंथी उग्रवाद। उसके बाद women's issues and organisations, and finally India's multiple security challenges. इन नौ लेक्चर्स के साथ पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया का मॉड्यूल कंप्लीट करके हम इकोनॉमी मॉड्यूल पे चले जाएँगे। क्लियर हो गया दिमाग में? स्ट्रक्चर आ गया? गुड। अब पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया मॉड्यूल में टुकड़ों टुकड़ों में अलग अलग पेपर में सिलेबस कवर होगा। प्रीलिम्स के लिए ये वाले हिस्से में कुछ कंटेंट आएगा। मेंस में तो मदद मिलनी ही मिलनी है ऐसे में। मेंस पेपर टू जीएस वन में ये वाले पोर्शन कवर होने वाले हैं। पेपर थ्री जीएस टू में ये वाले, पेपर फोर जीएस थ्री में ये वाले। समझ रहे हैं ना? तो हमारे इस मॉड्यूल में काफी सारे हिस्से अलग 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 कवर होंगे। हमारी आपको गारंटी है, जब ये 150 लेक्चर का हमारा कोर कोर्स कंप्लीट होगा, ये सिलेबस पूरा हो चुका होगा। रीडिंग मटेरियल मैं आपको बहुत देता जा रहा हूँ, बताते चलिए आप सब अच्छे से पढ़ रहे हैं या नहीं, एंजॉय कर रहे हैं या नहीं। गुड। चलिए lecture one integration of princely states module five fifty of one fifty शुरू हो चुका है। ये रहा आज का agenda. The history of India, how change was the only constant. Bharat के इतिहास में कैसे परिवर्तन एकमात्र अटल सत्य रहा। पॉलिटिकल स्ट्रक्चर की कुछ की डेफिनेशंस। भारत की राजसी रियासतों का एवोल्यूशन इतिहास में कैसा हुआ। प्रेसिडेंसीज एंड प्रोविंसेस अंग्रेजों के समय कैसे बने। 1947 में जब देश आजाद हुआ तो जो भयानक खिचड़ी हमारे फाउंडर फादर्स को हाथ में मिली वो क्या थी। उसके बाद पॉलिटिकल इंटीग्रेशन शुरू होता है। प्रिंसली स्टेट जो पूरी तरह से शोषण करता थे, दो चार एक्सेप्शंस को छोड़ दें, getting it all together, trouble makers and most difficult period and key persons. उसके बाद हमारे संविधान के आर्टिकल 1 2 3 4, आंध्र प्रदेश की कहानी, prelim MCQs and mains question. आ गया समझ में? एक्साइटेड? यस और नो करके दिखाएँगे। संदीप सर जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद।
How change was the only constant. तो भारत के इतिहास में सैकड़ों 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 सालों में परिवर्तन इतना हुआ है कि पूछिए मत। अब हम अगर आपको एक छोटा सा निबंध का विषय देते हैं, It is said that territories of dynasties in India underwent a continuous process of integration and fragmentation. Comment analytically. तो इसका बेहद खूबसूरत उत्तर हम खुद आपको ग्राफ्स के माध्यम से देना चाहेंगे। तेरह पन्नों में मैं आपको ग्राफ्स के माध्यम से भारतीय इतिहास में परिवर्तन ही एकमात्र सत्य ये समझाना चाहता हूँ। समझ में आई बात? इतना मजा आएगा ये तेरह ग्राफ कंप्लीट होते होते आप बोलोगे सर आनंद परमानंद। और ये सब हम डिटेल में हमारे आखिरी मॉड्यूल में हिस्ट्री ऑफ इंडिया में पढ़ने वाले हैं। उसमें तो मैं अंदर कूद के पढ़ाऊँगा। समझ में आया? ऐसा मॉड्यूल बनाया वो तो एंशिएंट और मिडिवल इंडियन हिस्ट्री का कि भैया साहब पूछो ही मत आप तो कुछ। तो शुरू करूँ विथ योर परमिशन। आपको नंबरिंग ऊपर दिख रही है वन ऑफ थर्टीन, तो टोटल आपको तेरह पन्ने दिखाऊँगा। और हमारा टॉपिक क्या है? History of India, change as the only constant. और ये हम क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि हम आजाद भारत में integration of 550 princely states करेंगे। और वो जो 500, 550, 600 स्टेट्स हैं वो आए कहाँ से, यही तो देखना है। भारत की कहानी की शुरुआत होती है बेहद महान सिंधु घाटी सभ्यता से। सिंधु घाटी सभ्यता आज से 5000 साल पहले अपने चरम पर आ चुकी थी। ये एक अर्बन सिविलाइजेशन थी। 1000 से ज्यादा शहर हमारे पूर्वज बना चुके थे। याद रखिएगा, वैदिक सिविलाइजेशन एक ग्रामीण सभ्यता थी। इंडस वैली ग्रामीण नहीं थी, बहुत एडवांस शहर थे, इसलिए दोनों में कोई कंपैरिजन नहीं है। इंडस वैली सिविलाइजेशन पूरी तरह से नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया की, जो आज का पूरा पाकिस्तान और अफगानिस्तान का क्षेत्र भी है, और धीरे-धीरे थोड़ा वेस्टर्न इंडिया और गंगा घाटी तक आ चुकी थी। यहाँ से पूरे बीज पड़ते हैं इस क्षेत्र में सभ्यता के। एंशिएंट रिवर वैली सिविलाइजेशन में सिंधु घाटी सबसे बड़ी थी। यहाँ किसी भी तरह के राजा नहीं थे। Zero proof of any dynasty अभी तक। कल सुबह क्या हो किसको पता।
No kings, no queens, no pharaohs, nothing, no emperors. It was a complete democratic secular structure. सत्ता बटी हुई थी। कहीं कहीं टॉप एडमिनिस्ट्रेटर्स तो रहे ही होंगे क्योंकि पूरा का पूरा सिस्टम कॉपी हुआ है हजार शहरों में। बहुत साइंटिफिक सिविलाइजेशन थी, प्यार मोहब्बत से रहने वाले लोग हैं, हथियार थे नहीं, कमर्शियल ट्रैवल करते थे हजारों किलोमीटर मिडिल ईस्ट तक, वहाँ उनकी ग्रेव्स मिली हैं, बरियल होता था, बर्निंग नहीं होती थी बॉडीज की मरने के बाद। ये सब 25-30 चीजें हम आपको एंशिएंट मिडिवल इंडिया में पढ़ा देंगे आखिरी मॉड्यूल में। उसके बाद 800 सालों तक बारिश नहीं हुई और 2000 बीसी के आसपास इनका संपूर्ण पतन हो गया। 1500 बीसी के आसपास मध्य एशिया से आर्यों का आगमन सैकड़ों सालों तक हुआ, जिन्होंने ऋग्वेद लिखे 1500 बीसी में, और वहाँ से वैदिक संस्कृति का उद्गम होता है जो बिल्कुल अलग है इससे। वैदिक संस्कृति और पश्चात वैदिक संस्कृति के पतन के बाद महाजनपद 500 ईसा पूर्व तक 16 महाजनपद भारत में बन चुके थे। महा यानी बड़ा, जन यानी जनता, पद यानी उनका पांव, the feet of the great tribes, 16 republic नाम आपके सामने है। साउथ में एक ही था अश्मक, उज्जैन यानी अवंती, छेदी, वत्स, काशी, मल्ल, व्रजी, मगध, अंग, कौशल, पांचाल, सूरसेन, मत्स्य, कुरु, गांधार, कंबोज। लेकिन इनका भी पतन बहुत जल्दी हुआ, याद रखिएगा। This was known as the first urbanization of South India, sorry, South Asia, and this is known as the second urbanization of the Indian subcontinent. शहरीकरण का पहला चरण था सिंधु घाटी, second great urbanization was the Mahajanapada era. अब ये सब बहुत जरूरी है समझना, ये एक एक चीज जो मैं एडिशनल बताते जाता हूँ ना, इन पे सवाल बनते हैं एग्जाम में, ध्यान रखना बेटा। 1000 बीसी से आगे बौद्ध धर्म और जैन धर्म का उदय होता है भारत में, जो हिंदू धर्म से, तब तो हिंदू कुछ था ही नहीं, वैदिक ब्राह्मण धर्म ही होता था। बौद्ध, जैन, आजीविक ये सब श्रमण परंपरा से पैदा होते हैं। इन्होंने वैदिक ब्राह्मण धर्म और यज्ञ परंपरा को पूरी तरह से त्याग दिया था कि हम इसे मानते ही नहीं, ये सब दिखावा है, we don't accept, it was a revolt against that. बौद्ध, जैन और आजीविक, और ये चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा और भारत का पहला एम्पायर बन गया था 250 बीसी के आसपास, मौर्य एम्पायर। ऐतिहासिक रहा, चंद्रगुप्त मौर्य ने इसे बनाया और उनके पोते अशोक ने इसे सर्वश्रेष्ठ ऊंचाई तक पहुँचा दिया।
अशोक के बाद आखिरी राजा बृहद्रथ का गला काटा पुष्यमित्र शुंग ने, और उसके बाद चेन ऑफ इवेंट्स बहुत लंबा पीछे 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 चलता गया, जिसके बाद फाइनली उस लंबे चेन ऑफ इवेंट के 1500 साल बीत जाने के बाद 1526 में मुगल डायनेस्टी भारत में पांव जमाना शुरू करती है। दक्षिण भारत की कहानी अलग चल रही है थोड़ी सी, और मुगल डायनेस्टी 250 सालों तक खुद को अच्छे से चला पाती है, जिसके बाद उनका पतन औरंगजेब की मौत के बाद होने लगता है। 1750 आते आते मराठे भारत में काफी व्यापक स्तर पर फैल चुके हैं। मराठा साम्राज्य का बीज छत्रपति शिवाजी राजे ने दक्कन की दुर्गम पहाड़ियों में बोया था। किसी ने सोचा नहीं था कि एक 14 साल का लड़का अपने कुछ मावड़ों के साथ एक सेना खड़ी कर लेगा, लेकिन उसने की और वो बना मराठा साम्राज्य। अंग्रेजों का आगमन 17वीं सदी में हो चुका था और चतुराई से, दुष्टता से और बहुत हथकंडे अपनाकर अंग्रेजों ने अपने पांव जमा लिए। सबसे पहले अंग्रेजों ने 1757 में बैटल ऑफ पलाशी जीतने के बाद पूरा बंगाल अपने कब्जे में किया, सिराजुद्दौला को मार डाला, मीर जफर को जगत सेठ जैन बंधुओं के मुर्शिदाबाद वाले फंडिंग के पैसे से मीर जाफर को खरीदा और पूरा बंगाल उनकी जेब में चला गया। और 1764 में बक्सर की लड़ाई में नवाब ऑफ अवध, बंगाल का नवाब और मुगलों का वारिस, तीनों को एक साथ हरा के संपूर्ण बिहार, बंगाल और उत्तर प्रदेश पे कब्जा कर लिया, मतलब अवध। और वहां से फिर उनके पांव सब तरफ फैल गए। अठारह के बाद ब्रिटेन की संसद ने सब कुछ अपने कंट्रोल में कर लिया। एक पूरी लंबी चौड़ी कहानी अंग्रेजों की आपके सामने है तारीखों के साथ। ये हम पहले इंडियाज इंडिपेंडेंस स्ट्रगल में पढ़ा चुके हैं। आज आपको ये सब इसलिए रिफ्रेश करवा रहे हैं कि जब आप इस लेक्चर को पढ़ेंगे तो हमारे आजाद भारत के पितामहों, फाउंडर फादर्स को कितना कॉम्प्लेक्स देश मिला था विरासत में, जिसको उन्हें एक मॉडर्न देश बनाना था, ये आप उसके बाद ही अप्रिशिएट कर पाएंगे, उसके पहले अप्रिशिएट नहीं कर पाएंगे।
अंग्रेज़ों ने अपने खुद के स्वार्थ के लिए भारत में चारों तरफ़ रेलवे लाइनें डाली, जो राजसी रियासतों के भी थ्रू जाती थी, क्योंकि उनको पार करके ही जाना पड़ेगा ना, साइड से तो नहीं निकाल सकते। और बीसवीं सदी आते आते भारत, जिसमें अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, बर्मा सब कुछ था, अंग्रेज़ों के लिए सबसे बड़ा धन का स्रोत बन चुका था और उन्होंने साउथ एशिया को पूरी तरह से लूट के खोखला कर डाला था और हम सब गरीब हो गए थे। महात्मा गांधी ने इसीलिए कोट टाई सूट त्याग कर सिर्फ़ एक कपड़ा लपेट लिया था कि दुनिया देखे कि हम पूरी तरह से वस्त्रहीन हो चुके हैं। जब गांधी उन कपड़ों में ब्रिटेन गए थे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के लिए तो उनसे पूछा गया, अरे गांधी, तुम्हारा पैंट कहाँ है? तो गांधी ने कहा यह भारत है। हम लुट चुके हैं। हमारा सब कुछ लूट लिया तुम्हारी रानी ने। ये इंडिया है। My life is my message. ये बोलने की हिम्मत गांधी में थी ब्रिटेन जाके। सीधे गोली मारी जा सकती थी उनको यहाँ। उन्होंने कहा, मार दो। जो सच है मैं तो वही बोलूँगा। ये जो मॉरल ताकत है, ये सब गायब हो चुकी दुनिया से अब। इसीलिए गांधी अमर थे, अमर हैं और अमर रहेंगे। The power of the ability to see into the eyes and say you are immoral and you must accept it one day. वो ताकत ही नहीं बची अब लोगों में। <clears throat> 1940s आते आते भारत की आज़ादी अब बिल्कुल स्पष्ट दिखने लग गई थी सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान। और उस वक्त ब्रिटिश इंडिया जो पिंक कलर में आपको दिख रही है और जो राजसी रियासतें येलो कलर में दिख रही हैं, ये सामने था। इन सबको एक करना महात्मा गांधी, सरदार पटेल और पंडित जवाहरलाल नेहरू के सामने सबसे बड़ी चुनौती थी। उन्हें पता था कि आज़ादी मिल भी गई तो इनको एक करना आसान है ही नहीं, ये बहुत डिफ़िकल्ट काम होने वाला है। नेताजी बोस तो जा चुके थे। इसीलिए कई वर्षों तक ऑल इंडिया पीपल कॉन्फ्रेंस के तले पंडित नेहरू को बुलाया जाता था अलग अलग स्टेट्स में, और वहाँ वो भाषण देके वहाँ के राजाओं को धमकाते थे कि आज़ादी तो मिलनी है, और आज़ादी मिलने के बाद अगर तुम लोगों ने होशियारी दिखाई, इंडिया छोड़ने की बात की, सेना भेज के कुचल दूँगा तुम सबको। ऐसे दसों भाषण नेहरू ने अलग अलग राजसी रियासतों में जा जा के दिए। लोगों को ये सब पता ही नहीं है। और इसमें उनको पटेल का पूरा सपोर्ट था। Both of them were working together very firmly. उसके बिना INTEGRATION थोड़ी हो सकता था। आजादी के बाद 1951 तक यह था भारत। आज का भारत तो अभी थोड़े साल दूर है। सबसे पहला टारगेट यह था कि एज सून एज पॉसिबल इसको शेप में लाओ, इससे पहले कि देश टुकड़े टुकड़े हो जाए।
और भारत के एडमिनिस्ट्रेटिव एरियाज जो अलग अलग तैयार किए गए थे वो आपके सामने हैं। समझ में आया? अजमेर, आसाम, बिहार, बिलासपुर, भोपाल, बॉम्बे, आप समझ रहे हैं ना, अभी महाराष्ट्र बना नहीं है। Coorg, Delhi, Himachal Pradesh, Jammu Kashmir, Kutch, Madhya Pradesh, Madras, Madhya Bharat, Mysore, Orissa, Patiala and East Punjab State Union, PEPSU, Punjab, Rajasthan, Saurashtra, Sikkim, Travancore, Cochin, Tripura, Uttar Pradesh, Vindhya Pradesh, Paschim Bengal, Andaman Nicobar. यह था पहला भारत। और इस भारत में चुनाव हुए थे। अपने आप में कमाल है कि पंडित नेहरू ने चुनाव करवाए। अगर मना कर देते कि कुछ नहीं हो सकता, 2021 का सेंसस सरकार ने मना कर दिया, बाकी सब चल रहा है। एक एक घर घर जाके Aadhaar voter ID, Aadhaar voter ID जोड़ो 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 चालू हो गया है। सेंसस नहीं करा सकते क्योंकि कोविड है। 1951 में इलेक्शन करवा दिया, मना कर सकते थे नेहरू के अभी 10 साल कुछ नहीं होगा, अभी हमको देश को संभालना है। क्या कर लेते आप और क्या कर लेता मैं, लेकिन उन्होंने करवाया क्योंकि वो लोकतंत्र में यकीन रखते थे। ये इस देश की खुशकिस्मती रही है। ऐसा बाकी के 1950s और 60s में डीकोलोनाइज होने वाली कंट्रीज में नहीं हुआ, ऐसा इंडोनेशिया में नहीं हुआ, ऐसा अफ्रीका में नहीं हुआ। वो सारे ऑटोक्रेटिक स्टेट्स बन गए। अकेला भारत था जो इनके भी सेक्युलर लिबरल बन के निकला और पश्चिम इसलिए आज तक सैल्यूट करता है। ये आज का भारत है। ये खूबसूरत चित्र आपको 28 स्टेट्स और 8 यूटीज बताता है। यहां तक आने की यात्रा बड़ी लंबी रही है और हमारे इस मॉड्यूल के पहले तीनों लेक्चर में हम यही कवर करेंगे। इनमें एक्सेप्शंस हैं ट्राइबल एरियाज के, जो हमने पिछले मॉड्यूल में पढ़ लिए, मैंने अच्छे से पढ़ा दिया है ये, और ये यूटीज। उम्मीद करता हूं इन 13 पन्नों में आपको भारत की कॉम्प्लेक्स कहानी की एक झलक अच्छे से दिखाई दी होगी। जैसा कि बॉलीवुड के एक बहुत ही महान फिलोसोफर ने एक बार कहा था, झलक दिखला जा, झलक दिखला जा, तो ये हमने झलक दिखाने की कोशिश की। माफी चाहता हूं, वो थोड़ा सा नाक से गाना पड़ा था अभी, हालांकि अभी मेरा जुकाम ठीक नहीं हुआ है पूरी तरह से, खांसी भी चली रही है, लेकिन अगर बात है तो फिर है, झलक दिखला जा। एक बार फिर से पूरी आपको झलक दिखा देते हैं, डरिएगा मत, फिर से नाक से नहीं गाऊंगा। एक बार आ जा जा। So my dear students, history of India शुरू कर रहे हैं वापस, पेज 1।
Indus Valley Civilization and Mahajanapada, Buddhism, Jainism and Ajivik sects, Maurya Empire, rise and fall of Mughal Empire, इसके बीच में 1500 साल का पीरियड है, rise of Maratha Empire, arrival and rise of British East India Company, spread and spread of British East India Company, railway lines across India, the massive British Raj on the eve of independence, after the first integration exercise, today's beautiful India, autonomous councils, UTs. आ गया समझ में? ठोको ताली, बोलो संदीप सर जिंदाबाद। कंपलसरी है बोलना, सुबह सुबह बोलने से स्पेशल पुण्य मिलता है तुमको। प्यारे दोस्तों, अब आपको कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएँ बता देते हैं। जितना कुछ आपने अभी तक पढ़ा तो आपके मन में कुछ सवाल तो आ ही रहे होंगे कि ये शब्दों का अर्थ क्या है, इसका क्या अर्थ है, उसका क्या अर्थ है, है ना? तो वो सारे सवालों के जवाब अब मैं आपको बहुत बढ़िया से दे देता हूँ। और आपके लिए गुड न्यूज है। गुड न्यूज ये है कि ये जो नाइन डेफिनेशंस हैं ये आपको रट लेनी है। कितना मजा आता है ना, कोई चीज रटने को टीचर बोलता है तो हिंदुस्तान का स्टूडेंट बोलता है अरे सर चिंता ही मत करो, अभी दस मिनट में रट के दिखा दूँगा आपको, छत पे घूमते घूमते मोबाइल में देखते देखते रट डालूँगा सारा, बिल्कुल मतलब समझते समझते रटना बेटा। हाँ गुड। सबसे पहले आते हैं प्रिंसली स्टेट या native state. These were the native states of India controlled by local regional rulers who were the vassal states, and they were the vassal states under a subsidiary alliance with the British Raj. They were not a part of British India, thus under indirect rule. British India का मतलब है जो अंग्रेजों की खुद की प्रॉपर्टी थी, समझ गए? ब्रिटिश इंडिया की बात कर रहे हैं हम, यानी जिस पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी या बाद में जो क्राउन था डायरेक्ट कंट्रोल करता था उसको ब्रिटिश इंडिया कहते थे। लेकिन ब्रिटिश राज जो था वो British India plus princely states, समझ गए? और प्रिंसली स्टेट्स सारे अंग्रेजों की सुजरेनिटी एक्सेप्ट करके बैठे हुए थे। I hope this is totally clear. एक बार पढ़ लीजिए, जो रियासत थे या स्थानीय मूल राज्य थे वो क्या थे। ठीक है, क्लियर हो गया, वेरी गुड। अब आते हैं वैसल स्टेट। वैसल स्टेट क्या था? एक बड़े सिस्टम का छोटा सा हिस्सा जहाँ अपने से सुपीरियर स्टेट के प्रति उसकी कुछ जिम्मेदारियाँ थी, including military support. Superior state अपने वैसल को यह वादा करता है कि मैं तुम्हें बचा लूँगा, कुछ भी तुम पर आफत आई तो मैं तुम्हें बचाऊँगा।
समझ में आ गया? तो ये जागीरदार राज्य थे, वो एक बड़ी प्रणाली का हिस्सा होते हैं और श्रेष्ठ राज्य को सैन्य सहायता के अलावा भी और बहुत कुछ देते हैं। जो श्रेष्ठ बड़ा राज्य है वो जागीरदार राज्य को बोलता है, भाई तेरी सुरक्षा की गारंटी मेरी है। सूजरेंटी, जो सुपीरियर नेशन है वो अपने सारे वैसल स्टेट्स की फॉरेन पॉलिसी पर कंट्रोल कर लेता है, लेकिन इंटरनल ऑटोनॉमी पूरी देता है। ब्रिटिश राजा और रानी का 175 बड़े PRINCELY STATES पर सूजरेंटी कंट्रोल था और वो सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी वॉइसरॉय के द्वारा सीधे-सीधे एक्सरसाइज किया जाता था, आधिपत्य। सूजरेंटी को हम हिंदी में लूजली आधिपत्य कह सकते हैं। समझ में आ गया? एजेंसीज, अनेक दशकों में 50 के आसपास एजेंसी ब्रिटिश इंडिया में बनाई गई थी। ये इंटरनली ऑटोनॉमस यूनिट्स होती थी जिनके एक्सटर्नल अफेयर को एजेंट ऑफ वॉइसरॉय वहाँ बैठकर कंट्रोल करता था। तो एजेंसीज PRINCELY STATES भी हो सकती थी जहाँ पर एजेंट एक वॉइसरॉय का रिप्रेजेंटेटिव होता था, या ट्राइबल ट्रैक्स भी हो सकती थी जो कि ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट होता, जहाँ पर एजेंट कंट्रोल करता, सिर्फ रिप्रेजेंटेटिव नहीं होता। रेसिडेंसीज, ये सारे पॉलिटिकल ऑफिसर्स हुआ करते थे। डिप्लोमेटिक रिलेशन ब्रिटिश इंडिया यानी कि जो क्राउन का डायरेक्ट कंट्रोल वाला इंडिया का हिस्सा है ब्रिटिश इंडिया, और कुछ बड़े PRINCELY STATES के रूलर्स के बीच के रिश्ते मैनेज करते थे। रेसिडेंट गोरी चमड़ी वाला अंग्रेज होता था जो एक बहुत बड़े पार्क में रहता था जिसमें बहुत बड़ा महल होता था जिसको रेसिडेंसी कॉम्प्लेक्स कहते थे। जैसे मैं आज जिस शहर में हूँ यहाँ रेसिडेंसी बहुत बड़ा एक पार्क है, उसमें बहुत बड़ा रेसिडेंसी का महल है। ये सब अंग्रेजों का बनाया हुआ है। आज वहाँ पे सब एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसेस हैं। कंपनी राज, कंपनी राज ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का डोमिनियन था भारत के अलग-अलग हिस्सों में। पलाशी के युद्ध 1757 से 1858 में क्राउन द्वारा कंट्रोल छीन लिए जाने के बाद।
ब्रिटिश राज इन इंडिया, उसको कहते हैं इंडियन एम्पायर। तो जब कोई आपसे बोलता है भैया भारत में ब्रिटिश राज की जब हम बात करते हैं तो ये क्या होता है? ये उनका ब्रिटिश साम्राज्य यानी भारतीय साम्राज्य था, जिसके दो हिस्से थे, ब्रिटिश भारत और राजसी रियासतें। ब्रिटिश भारत क्या था बेटा? डायरेक्टली अंग्रेजों के कंट्रोल में, गवर्नर जनरल और वॉइसरॉय के थ्रू। PRINCELY STATES क्या थे? वो नेटिव प्रिंसेस कंट्रोल करते थे under the suzerainty of the Raja Rani of of Britain. जितनी भी प्रोविंसेस थी उन सबको जोड़ लो तो वो ब्रिटिश इंडिया बन जाती थी। अब ये नाम प्रिंसली स्टेट, प्रिंसली स्टेट क्यों दिया है? उनको उनकी औकात दिखाने के लिए कि तुम हमारे जूते के नीचे हो, वहीं रहो। तुम एम्परर, एम्प्रेसेस, किंग्स, क्वींस नहीं हो, तुम प्रिंस हो, प्रिंस, बच्चे हो हमारे, नीचे बैठो। एम्परर हम हैं, एम्प्रेस हम हैं, तुम प्रिंस हो, प्रिंस, वहाँ बैठो। औकात बताने का तरीका था प्रिंसली स्टेट, वहीं खत्म हो गया आदमी। आप बात समझ रहे हैं, प्रिंसली स्टेट है, साइकोलॉजिकल वॉर है, नहीं तो इनको वेरियस एम्पायर्स ऑफ इंडिया भी तो बोल सकते थे, तुम सिर्फ प्रिंस हो, वहाँ बैठो नीचे, तो इनकी कोई इज्जत थोड़ी थी। प्रोविंसेस ऑफ इंडिया, तो अभी आपने पढ़ा कि all provinces made up the British India, तो प्रोविंसेस ऑफ इंडिया क्या थे? These were the administrative divisions of governance. British India में जहाँ पे प्रशासन चलता था उसको प्रोविंसेस में बांटते थे। सारी प्रोविंसेस को जोड़ लो तो ब्रिटिश इंडिया बन गया। एक्चुअली प्रोविंसेस की शुरुआत कैसे हुई बेटा? सबसे पहले प्रेसिडेंसी टाउन्स बने 1612 में सूरत के आगे से, उसमें मद्रास, बंबई, कलकत्ता आए। फिर वही प्रेसिडेंसी टाउन्स का नाम बदलकर बाद में हो गया प्रेसिडेंसीज। तीनों प्रेसिडेंसीज की अपनी अपनी सेना थी और बंगाल प्रेसिडेंसी ने विद्रोह किया था सेना ने, बाकी दोनों एकदम साइलेंट थी दोनों सेनाएँ। अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई जो है वो केवल बंगाल आर्मी ने की थी, क्योंकि उसमें ऊँची जाति के लोग थे। और मंगल पांडे और बाकी के ब्राह्मणों का जब सड़कों पे अपमान होने लगा कि तुमने गाय के चर्बी वाले कारतूस मुँह में लगा लिए तो तुम तो ब्राह्मण ही नहीं हो, तो उन्होंने गोलियाँ बरसा दी। बंबई और मद्रास की सेनाओं में सब जाति और धर्म के लोग बराबर मिक्स थे, तो वहाँ ऐसा किसी एक जाति को गुस्सा नहीं आया था और वो एकदम साइलेंट बैठे रहे। नहीं तो ये पैन इंडिया रिवोल्ट होता और अंग्रेज तभी बाहर हो गए होते उस साल, लेकिन वैसा कुछ नहीं हुआ। और यही प्रेसिडेंसीज बाद में प्रोविंस बन गए। तो याद रखना, प्रेसिडेंसी टाउन बने प्रेसिडेंसीज और वो प्रेसिडेंसीज बनी प्रोविंसेस 1858 के बाद। प्रोटेक्टोरेट क्या थे? ब्रिटिश गवर्नमेंट यहाँ पर प्रोटेक्टोरेट में लिमिटेड जुरिस्डिक्शन रखती थी और स्थानीय शासक के साथ संधि करके उसको काम करने देती थी। जैसे कि सिक्किम, वहाँ के लोग ब्रिटिश सब्जेक्ट नहीं होते थे।
समझ में आ गया? अब ये नौ डेफिनेशंस अगर आपने समझ ली तो आपने ये समझ लिया कि नेहरू और पटेल को कौन सा देश हाथ में मिला था 1947 में। और इस सबको बदलकर एक सॉवरेन सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक कंट्री में लाना उनका काम था। तो ये एक अनइमेजिनेबली कॉम्प्लेक्स काम था, जिसको शुरू तो कर दिया था 1940s में ही, लेकिन समाप्त होते होते 1980 तक का समय लग गया। हालाँकि 1960 आते आते most of the job was done. समझ में आ गया? ज्यादातर भारतीयों को इसके बारे में कोई जानकारी है ही नहीं, लेकिन आपको होगी और इसलिए आपका पूरा पर्सपेक्टिव चेंज हो जाएगा। आइए अब PRINCELY STATES OF INDIA का हिस्टोरिकल एवोल्यूशन देख लिया जाए। आपको बड़ा मजा आएगा ये देखकर कि यार क्या कमाल की कहानी है और क्या-क्या हुआ है। तो मैंने आपको जो तेरह पन्नों में बताया वो तो मैंने बताया, और वो तो मैं अगले आखिरी मॉड्यूल में पढ़ाऊँगा भी, लेकिन जो बड़े स्कॉलरली टाइप के स्टूडेंट्स हैं जिनको गहराई में समझने की आदत है, आपके लिए हमने बड़ा शानदार कंटेंट यहाँ पर तैयार किया है और बड़ा मजा आने वाला है आपको। बहुत कुछ देखेंगे इसके अंदर अभी, और उसके बाद प्रेसिडेंसीज एंड प्रोविंसेस पे जाएँगे। हमारे सारे लेक्चर बरसों की रिसर्च से बनते हैं, बारीक चीजें हम पढ़ाते हैं, हवा हवाई लंबी चौड़ी फेंकना हमारी आदत नहीं है। हम आपको बारीक चीजें पढ़ाते हैं ताकि आप एग्जाम में किसी भी चीज में कमी महसूस ना करें। तो शुरू करें भैया। As you can see my dear students, बहुत सारी बारीकियाँ यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा। आइए शुरू करते हैं। PRINCELY STATES OF INDIA। जितने भी PRINCELY STATES रहे अंग्रेजों के नीचे, वो क्लासिकल पीरियड के समय से अपनी जड़ें खोज सकते हैं। उनकी जो जड़ें थी वो हजार, पंद्रह सौ, दो हजार साल पुरानी रही हो सकती हैं। हम जानते हैं कि मौर्य साम्राज्य 321 से 184 बीसी तक रहा, जब एक दिन पुष्यमित्र शुंग ने बृहद्रथ की गर्दन काट दी मिलिट्री परेड में, और उसकी डिक्लाइन के बाद हमने मिडिल किंगडम्स का उदय देखा भारत में, थर्ड सेंचुरी बीसी से लेके थर्टीन सेंचुरी कॉमन एरा तक, 1500 साल का पीरियड है।
इसमें दो पीरियड है, classical India, early medieval India. Maurya empire से गुप्ता एम्पायर के अंत तक, और ये सिक्स सेंचुरी में अंत हो गया गुप्ता का, क्योंकि हूणों के हमलों से गुप्ता कभी उबर ही नहीं पाए। किदारा हून और एल्कॉन हून, उन्होंने निपटा दिया गुप्ता को तबीयत से। निपटा दिया गुप्ता को तबीयत से का मतलब होता है कि उनके हमलों से वो बेचारे कभी उबर ही नहीं पाए, इतनी बुरी मार पड़ी। And they were just not prepared, so the disintegration was very swift. हूणों के हमले हम एंशिएंट और मिडेवल इंडिया में पढ़ेंगे। और early medieval India six century से थर्टीन सेंचुरी, जब दिल्ली सल्तनत का उदय हुआ। समझ में आया आपको? तो ये मिडिल किंगडम्स थे। अब कुछ किंगडम्स और एम्पायर्स के नाम मौर्यों के ठीक बाद Seleucid India, Pandya empire, Chera empire, Chola empire, Pallava empire, और ये हैं सारे के सारे मिडिल किंगडम्स। <coughs> उनकी पार्शियल लिस्ट है, पूरी लिस्ट नहीं है, वो तो लिस्ट बहुत लंबी हो जाएगी, एंशिएंट इंडिया में देखेंगे। ये सब हम इसलिए देख रहे हैं क्योंकि आपको ये बताना है 19वीं और 20वीं सदी के साढ़े पांच सौ से ज्यादा प्रिंसली स्टेट जो भारत के रहे, ये उनकी जड़ें हैं सारी की सारी, इन्हीं के ऑफशूट्स हैं वो सब। तो मिडिल किंगडम की लिस्ट आपके सामने है, आप देख सकते हैं। समझ गए ना कितना गहरा ये पूरा का पूरा खेल रहा है। और मजे की बात यह है कि इतनी शानदार विरासत वाले सारे लोग अंग्रेजों के तलवे चाटने लग गए फाइनली, पूरी तरह से सरेंडर। तो आपके मन में यह सवाल हमेशा आना ही चाहिए कि ऐसा कैसे हो गया। डिवाइड एंड रूल, इसको उससे भड़काओ, उसको इससे भड़का दो, इसको उससे लड़ा दो, उसको इससे लड़ा दो, इन दोनों को उससे डराओ, इसको उससे डराओ, खूब आपस में मनमुटाव पैदा करो, इंटरकास्ट राइवलरीज को मैक्सिमम यूज करो, ट्रिगर आर्टिफिशियल वॉर्स, बहुत सी टेक्निक्स यूज की और ऐसा करके सबको कब्जा कर लिया। <coughs> तो ब्रिटिश अराइवल इन इंडिया के पहले की जो सिचुएशन है अब वो देखो।
अब ये कुछ और बड़े यूजफुल फैक्ट्स हैं यहाँ पर। अंग्रेज़ों के भारत में आने के ठीक पहले की परिस्थिति। Most of the future ruling groups emerge from fifth and six century CE Gupta empire का जब कोलैप्स हुआ ना, उसके बाद से जो जड़ें बनी, वो अंग्रेज़ों के समय अंग्रेज़ों को दिखाई दी। राजपूतों में बहुत सारे अलग अलग समूह पैदा हो गए और थर्टीन फोर्टीन सेंचुरी तक उनके अपने छोटे छोटे अर्ध स्वतंत्र किंगडम नॉर्थ वेस्ट और नॉर्थ ईस्ट में बन चुके थे। जैसे जैसे इस्लाम का भारत में सब तरफ़ कब्जा होने लगा तो इनमें से ज़्यादातर इस्लामी सल्तनतों के साथ ट्रिब्यूटरी रिलेशनशिप में आ गए। दिल्ली सल्तनत 300 सालों तक रही और उस दौरान बहुत सारे राजपूतों ने उसके साथ समझौता कर लिया। फिर मुगलों के साथ तो डायरेक्ट उनके संबंधी थे। दक्षिण में Vijayanagar kingdom mid seventeen century तक और भविष्य में आने वाला मैसूर किंगडम उसकी ट्रिब्यूटरी के रूप में तैयार हुआ। मुगल साम्राज्य 1526 में बाबर के साथ शुरू होता है और सेवनटीन सेंचुरी आते आते मैक्सिमम इंडियन किंगडम्स उसके अंडर आ चुके थे। सिख एम्पायर 18 सेंचुरी में नॉर्थ इंडिया में उदय हुआ। उनका पतन अंग्रेज़ों के हाथों हुआ। मराठा एम्पायर 1674 से 1818 तक पूरे भारत में रहा। 1818 इसलिए क्योंकि आपको भीमा कोरेगांव का युद्ध याद होगा। एक तरफ़ थे अंग्रेज़ और उनके दलित सोल्जर्स और दूसरी तरफ़ थे पेशवा और उनकी ब्राह्मण सेना। और अंग्रेज़ों और दलितों ने मिलकर पेशवा को 1818 में हरा दिया था, जो भीमा कोरेगांव युद्ध के नाम से मशहूर है। 18वीं सदी में बहुत सारे मुगल गवर्नर्स ने जैसे जैसे मुगल सम्राट कमज़ोर होते चले गए थे सौ सालों में अपने अपने राज्य बना लिए थे, बंगाल, अवध, और या तो मराठों के साथ या अफगान दुर्रानियों से उनके संबंध थे। काफ़ी कॉम्प्लेक्स पीरियड है ये। हैदराबाद और आर्कट के किंगडम 1716 तक पूरी तरह बन चुके थे। दक्कन की सल्तनतें बहुत लंबे समय तक चली और बीजापुर, गोलकोंडा, अहमदाबाद, बिरार और बेरार, ये जो पाँच दक्कन की सल्तनतें हैं, एक बेहद कॉम्प्लेक्स राजनीतिक व्यवस्था महाराष्ट्र कर्नाटक क्षेत्र में बीजापुर, गोलकोंड, अहमदनगर, बीदर और बेरार में रही है। ये अपने आप में पूरा पीएचडी का टॉपिक है। ये हम पढ़ाएँगे एंशिएंट इंडिया में आपको, आपका दिमाग घूम जाएगा कि ये कितना कॉम्प्लेक्स है यार। कर देंगे सरल, डोंट वरी. दक्कन सल, दक्कन यानी डेक्कन यानी साउथ।
तो आप देख रहे हैं 1400, 1500, 1600, 1650 तक भारत कैसे इवॉल्व हुआ। ये वो जड़ें हैं जो आगे अंग्रेजों को मिलने वाली है। और अब अंग्रेज भारत में आ चुके हैं। समझ में आ गया आपको? तो अंग्रेजों ने अब जो भारत के ऊपर कब्जा किया, ये सैकड़ों अलग अलग जड़ों को, वो हमने यहां आपके लिए बिल्कुल सरल तरीके से समझा दिया है। आपको बड़ा मजा आने वाला है इसमें, क्योंकि चीजें सरल हो जाएंगी। देखिए, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीजें आपको एग्जाम के हिसाब से बिल्कुल रट लेनी है ना, वो सब यहां पे कवर हो रहा है आज। मुगल सम्राट जहांगीर से बहुत बड़ी गलती हो गई जो उन्होंने 1617 के आसपास फाइनल परमिशन भारत में ट्रेड करने की अंग्रेजों को दी। उसी वक्त सर कलम कर देते सबके तो कभी कुछ होता ही नहीं भारत में। उनके 100 साल बाद जो फर्रुख सियार एम्परर बने मुगल सम्राट औरंगजेब की मौत के बाद, उन्होंने दस्तक जारी कर दिए कि भाई ये अंग्रेज जो हैं बंगाल में बिना टैक्स दिए ट्रेड कर सकते हैं। और अब तक ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी फैक्ट्रियां और अपने ट्रेडिंग पोस्ट भारत में कई जगह खोल लिए थे। जब ऐसा हुआ तो जो मुगल साम्राज्य था वो एक्चुअली बड़ा कमजोर हो चुका था, लेकिन बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला काफी यंग लड़का था, ट्वेंटीज का, उसको ये पूरा समझ आ गया था कि ये गोरी चमड़े वाले बहुत खतरनाक है, ये शासन करने आए हैं। तो उसने काफी अपोज किया 1750s में। रॉबर्ट क्लाइव ने मन बना लिया कि मैं सिराजुद्दौला को ही समाप्त कर दूंगा। तो पलाशी का युद्ध हुआ बंगाल में 1757 में। इस युद्ध में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की बंगाल आर्मी का निर्माण हुआ। रॉबर्ट क्लाइव उसको मद्रास से लेके चलते हुए गया, नवाब को हराया, मीर जाफर को घूस दी जो मुर्शिदाबाद के जैन जगत सेठों से ली थी, पैसा फंडिंग, और <coughs> बंगाल जीत लिया। और बंगाल में अपना पांव जैसे ही जमा तो रॉबर्ट क्लाइव वहां का गवर्नर बन गया और अब उनके पास दीवानी अधिकार आ गए। पिछले मॉड्यूल्स में पढ़ लिया है आपने ये। उसके बाद मद्रास, वंदवासी यानी वांडीवॉश और पौंडीचेरी की लड़ाइयां हुई। ये पौंडीचेरी वाली फ्रेंच के खिलाफ। और 1799 आते आते अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को भारत से खदेड़ दिया जब उन्होंने टीपू सुल्तान को मार डाला। सब्सिडरी अलायंस की नीति भारत में अंग्रेज नहीं लाए थे, सबसे पहले फ्रेंच लेकर आए थे भारत में। जी हां, ये इतिहास का मजेदार तथ्य है। हालांकि उसका एक्चुअल मिसयूज, यूज, अब्यूज अंग्रेजों ने किया। फिर बक्सर की लड़ाई हुई 1764 में। अब तो पूरी बंगाल घाटी इनके कब्जे में आ गई। मुगल ताकत के जो तीन वारिस हो सकते थे, मीर कासिम, शाह आलम, शाह शुजा, तीनों खत्म कर दिए गए। कलकत्ता में राजधानी 1773 में बन गई और पहला governor general Warren Hasting appoint हो गया। उसके पहले केवल बंगाल का गवर्नर होता था, अब गवर्नर जनरल आ गया। अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों के खिलाफ तीन कर्नाटक युद्ध लड़े, जीते, पूरा कर्नाटक छीन लिया, मद्रास बंबई के बेसिस को बढ़ाया। मैसूर राज्य हैदर अली और टीपू सुल्तान, टीपू सुल्तान हैदर अली का बेटा था। चार बार युद्ध हुए, हरा नहीं पाए टीपू सुल्तान को। 1799 में फाइनली वेलेजली ने तय किया टीपू सुल्तान को जान से मारना पड़ेगा, नहीं तो हमारा ही खेल खत्म हो जाएगा, क्योंकि इसके 20 साल पहले वो अमेरिका ऑलरेडी लूज कर चुके थे फ्रांसीसियों ने वहां की लोकल कॉलोनीज को मदद करके। तो अब उनको लगा इंडिया भी हाथ से गया तो भिखारी बनने के दिन ज्यादा दूर नहीं है, तो इसलिए उन्होंने टीपू सुल्तान को मारने की तैयारी से युद्ध लड़ा। मराठों की ताकत को तीन युद्धों में समाप्त किया गया। मराठे आपस में भी भिड़ चुके थे, ग्वालियर वाले इंदौर वालों से, इंदौर वाले बड़ौदा वालों से। आपस की इनकी कॉन्फेडरेसी में इंटरनल झगड़े बहुत थे। तो सारे मराठा कॉन्फेडरेट जो थे उनके नाम कमेंट थ्रेड में बताइएगा। रिचर्ड वेलेजली जो गवर्नर जनरल था उसने सब्सिडरी अलायंस फुल स्पीड में चालू किया और बहुत सारी टेरिटरीज छीन ली। इसी से हिंदू राजाओं और मुस्लिम नवाबों के PRINCELY STATES का जन्म होना शुरू हुआ। तो ये यहां से शुरू होता है। और बाद में तो खैर लॉर्ड डलहौजी ने उसको भयानक स्पीड देकर डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को 1857 के युद्ध को ही जन्म दे दिया। तब तक वो जा चुका था, लेकिन ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का संपूर्ण पतन लॉर्ड डलहौजी ने करवा दिया, जिसका वो नौकर था। ठीक है, अब ब्रिटिश सुजरेनिटी के अंडर जो PRINCELY STATES हैं उनके कुछ सत्य समझ लो। तो सबसे पहली चीज यहां पर देखिए, the suzerain relationship with 175 of the largest princely states, it was managed by the viceroy and the central government of India. ठीक है, the balance 400 plus smaller princely states were managed by agencies. तो 175 सबसे बड़ी रियासतों को सेंट्रल गवर्नमेंट वाइसरॉय के थ्रू मैनेज कर लेती थी, क्योंकि वो बड़े हैं तो इनका वन टू वन रिलेशनशिप था।
लेकिन उसके बाद की जो 400 छोटी मोटी छोटी मोटी रियासतें थीं, उनके लिए एजेंसीज बना दी गई थी। ये एजेंसीज प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को आंसरेबल थी और ब्रिटिश इंडिया की under a governor, lieutenant governor और अ चीफ कमिश्नर। आजाद भारत में जो यूनियन टेरिटरीज बनी हैं उनमें ऐसी ही व्यवस्था ही है मोटे तौर पर। Courts in British India, they always had the proper British law, British parliament. Princely states सब अपने अपने 600 दिशा में भाग रहे थे, जिसके जो मन में आया वो कानून था, कानून नहीं था तो नहीं था, जो राजा ने बोल दिया वो कानून। इंडियन रूलर्स को अंग्रेजों ने अलग अलग टाइटल दिए हुए थे, छत्रपति, महाराजा, राजा, सुल्तान, नवाब, राजे, निजाम, अडियार, चोंग्याल, नायक, इनामदार एक्सेट्रा, ये सब नाम दे रखे थे। हालाँकि कॉमन नाम था प्रिंस, आप समझ रहे हैं ना, लेकिन सबकी ईगो मसाज करने के लिए, क्योंकि ये जो 500, 550, 600 राजे रजवाड़े थे, इनकी आपस में भी तो कंपटीशन करानी है ना, डिवाइड एंड रूल, कि वो बड़ा ये छोटा, तो आपस में झगड़ा। जितना आपस में लड़ाओगे तुम्हारी सत्ता बनी रहेगी। अंग्रेजों ने ये फॉर्मूला एकदम परफेक्ट कर लिया था भारत में, और ये हर चीज में बिल्कुल साफ झलकता है। वही फॉर्मूला बाद में कई दूसरे लोगों ने कॉपी भी किया। ब्रिटिश ये टाइटल देते तो थे, लेकिन अंग्रेजी में ये सबका ट्रांसलेशन होता था प्रिंस, किंग या एम्परर नहीं, कि भाई तुम्हारी औकात कुछ भी नहीं है, तुम हमारे जूते के बराबर हो, क्योंकि राजा तो एक ही है, लंदन में बैठा हुआ है वो, तुम क्या करके बराबरी करोगे। आप समझ गए। PRINCELY STATES के पास प्रैक्टिकली जीरो मिलिट्री थी। अब इसका फायदा <clears throat> सरदार पटेल और नेहरू को जबरदस्त मिला। भारत के आजाद होने के बाद इनके पास कोई ताकत ही नहीं थी, तो भारत की सेना इनको कुचलने में बहुत इजीली सफल हो जाती। बहुत सारे प्रिंसेस ने ब्रिटिश सेना को, इंडियन आर्मी को, पुलिस को अपनी सेवाएँ दी। बहुत सारे ब्रिटिश किंग एम्परर के एड द कैंप भी बन गए। एड द कैंप का मतलब होता है सहयोगी। कईयों ने world war one, world war two दोनों में हिस्सा भी लिया, उनको ऑनररी मिलिट्री रैंक्स भी प्रदान किए गए, मानद सैन्य रैंक। उसके बाद अंग्रेजों ने जो पूरा का पूरा एक ड्रामा करना पड़ता है, गन सैल्यूट का ड्रामा चालू कर दिया। गन सैल्यूट जो था, 3 सैल्यूट से लेके 21 सैल्यूट तक तोपों की सलामी, जो कहते हैं ना तोपों की सलामी दी जाती है। 1947 में जब हम आजाद हुए, भारत में 5 ऐसे राजा थे, मतलब प्रिंस, जिनको 21 तोपों की सलामी मिलती थी। हैदराबाद का निजाम, मैसूर का राजा, जम्मू कश्मीर का महाराज, बड़ौदा का महाराज गायकवाड़ और ग्वालियर का महाराज सिंधिया।
ये पांचों को <clears throat> 21 तोपों की सलामी मिलती थी। कुछ लोगों को 19 तोपों की सलामी भोपाल का नवाब, भरतपुर का महाराजा, इंदौर के होलकर महाराजा, उदयपुर का महाराणा, कोल्हापुर के महाराजा, पटियाला का महाराजा, त्रावणकोर का महाराजा। ये सब प्रिंसेस ही हैं। त्रावणकोर इतिहास में एक बहुत ही बर्बर राज्य रहा है। दलितों के ऊपर ब्रेस्ट टैक्स लगाए गए थे। दलित महिलाओं को स्तन ढकने के लिए टैक्स देना पड़ता था। आप सोचिए कितना क्रूर और बर्बर राजा होगा, जातीयता से भरा पड़ा। नांगेली विद्रोह, एक महिला ने अपना स्तन काट के यह बोला था कि मैंने स्तन ही काट दिया, अब टैक्स नहीं देती। भारत के इतिहास में क्रूरता के किस्से इतने भरे पड़े हैं कि जब आप उठा के पन्ने पलटते हैं तो they stun you at times कि ये सब क्या हुआ है, लेकिन हुआ है। और उस सबसे निकलते हुए आज हम एक इतने अच्छे मुकाम पर आए हैं, ये एक अचीवमेंट है। लेकिन इतिहास के काले पन्ने भी खड़काने तो पड़ेंगे समय समय पर, आंखें बंद करने से क्या होगा। The British king emperor was the successor of the Mughals, the paramount ruler and the majesty. उसे 101 तोपों की सलामी मिलती थी, पांच गुना। सैल्यूट स्टेट 117 थे, PRINCELY STATES 550 से ज्यादा थे और कईयों को कोई सैल्यूट नहीं मिलता था कि तुम बहुत छोटे हो बबुआ। 1920 में राजा की उद्घोषणा से नरेंद्र मंडल स्थापित हुआ था, चेंबर ऑफ प्रिंसेस, नरेंद्र मंडल। और ये सभी प्रिंसेस के लिए एक फोरम था कि वॉइसरॉय उनके साथ एक जगह बैठ के बात कर सकता था। 1947 में नरेंद्र मंडल को इतिहास से इरेज कर दिया गया। कितनी काम की चीजें पता चली इसमें, मजा आया आपको? <coughs> तो अब 1900 एडी आते आते गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के नीचे अलग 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 ब्रिटिश रेसिडेंट होते थे जिनका डायरेक्ट कंट्रोल हैदराबाद, मैसूर, जम्मू कश्मीर, बड़ौदा, चार सबसे बड़े PRINCELY STATES भारत के, डायरेक्ट कंट्रोल था इनका, गवर्नर जनरल का। राजपूताना एजेंसी के नीचे 20 PRINCELY STATES, central India agency के नीचे 148 PRINCELY STATES. और ये रिपोर्ट करते थे एजेंसी वाले गवर्नर जनरल को। आ गया समझ में? तो ये हो गई आपकी 172, 148 और 20 और 4। फिर एडमिनिस्ट्रेटर्स आ गए ब्रिटिश प्रोविंसेस के, यानी कि एजेंट्स बचे हुए सारे PRINCELY STATES के लिए। मद्रास में 5 PRINCELY STATE, 5 एजेंट, बंबई में तीन सौ चौपन प्रिंसली से बहुत बड़ा स्टेट था। बंगाल 26, असम 2, पंजाब 34, सेंट्रल प्रोविंस 15, यूपी 2। आ गई समझ में?
तो एक बार भारत की रियासतों की पूरी कहानी फिर से देख लीजिए। तो हमने ये चैप्टर जब शुरू किया था तभी आपको बता दिया था कि आपको इतिहास की गहरी जड़ें यहां समझाना जरूरी है ताकि आखिरी मॉड्यूल आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ये सब सिलेबस का हिस्सा है गुरु। मेंटली एक बार सब चेक कर लो, ठीक है? ओके, याद आ रहा है ना सब? अभी तो पढ़ा था यार गुरु, ऐसा क्या कर रहे हो? हाँ लाओ यार भाई, आज सुबह चाय बढ़िया पिलाओ यार, थैंक यू। वैसे आज मेरी बारी थी पर आज तुमने बना दी तो दो यार, डांट क्यों रही हो यार? ठीक है, पूरा स्ट्रक्चर क्लियर? तो क्या आप तैयार हैं प्रेसिडेंसीज एंड प्रोविंसेस एवोल्यूशन पढ़ने के लिए? चलें आगे। तो प्यारे दोस्तों, इनका जो ब्रिटिश इंडिया में एवोल्यूशन होता है वो आपको हमने ऐसा बताया था पहले, याद आ रहा है आपको? <clears throat> पिछले मॉड्यूल्स में हमने ये डिटेल्स भी आपके साथ शेयर किए थे। आई होप यू रिकॉल कौन से कानून कहाँ लगते थे, कैसे लगते थे, याद आ रहा है ना? है थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स, लेकिन इतना भी नहीं कि समझ नहीं आए। तो दोस्तों, 1612 से 1757 पलाशी के युद्ध तक जो कुछ था वो प्रेसिडेंसी टाउन्स थे। सत्रह सौ सत्तावन से कंपनी के हाथों से इंडिया निकल जाने तक जो था वो प्रेसिडेंसी थी, और अठारह सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक जो था वो थी प्रोविंसेस ऑफ इंडिया। बस नाम बदले हैं और क्षेत्रफल बदले हैं। डाउट क्लियरिंग सेशन में भी ये क्वेश्चन एक बार किसी ने पूछा था, अलग-अलग समय पे अलग-अलग नाम, वो हमने जवाब दिया था। तो भारत के पहले तीन प्रेसिडेंसी टाउन बेटा कौन से थे? मद्रास, बंबई, कलकत्ता। 1640, 1687, 1690। ये वो समय था जब अंग्रेजों को रोकना पॉसिबल था मुगलों के लिए, मराठों के लिए, लेकिन किसी ने भी रोका नहीं सच्चे अर्थों में। बाय 1851 बीईआईसी की जो टेरिटरी थी, कंपनी की सारी टेरिटरी, वो चार क्षेत्रों में थी mainly. Bengal presidency Calcutta capital, Bombay presidency Bombay capital, Madras presidency Madras capital, north western provinces Agra में उसकी सीट थी। 1834 के पहले चारों को अपने अपने गवर्नमेंट रेगुलेशन बनाने की पूर्ण स्वतंत्रता थी। उसके बाद जनरल लेजिस्लेटिव काउंसिल जीएलसी आई, जिसने सबके लिए कॉमन कानून बनाने शुरू किए। प्रिंसली स्टेट हमेशा अलग थे, ध्यान रखना, उनका कोई लेना देना नहीं इन सब चीजों से।
समझ में आ गया? अब 1900 आते आते ब्रिटिश इंडिया के अपने आठ प्रोविंसेस हो गए। बर्मा नब्बे लाख की आबादी, पूरा बर्मा कैप्चर कर लिया था लकड़ी के चक्कर में। लेफ्टिनेंट गवर्नर बिठा दिया वहाँ पे। बंगाल साढ़े सात करोड़ लेफ्टिनेंट गवर्नर बैठता था। मद्रास तीन करोड़ अस्सी lakh governor in council. Bombay एक करोड़ नब्बे lakh governor in council. United Province चार करोड़ अस्सी lakh lieutenant governor. Central provinces Berar एक करोड़ तीस लाख चीफ कमिश्नर। पंजाब दो करोड़ लेफ्टिनेंट गवर्नर। असम साठ लाख चीफ कमिश्नर। आ गया समझ में? उन्नीस सौ सैंतालीस आते आते यह नंबर सत्रह हो गया। और अलग अलग समय पर प्रोविंशियल इलेक्शंस भी होते थे। तो वो सब जो आपने प्रोविंशियल इलेक्शन प्रोविंशियल इलेक्शन पढ़ा था, वो सब हम ब्रिटिश प्रोविंसेस की बात कर रहे हैं, ब्रिटिश इंडिया के प्रोविंसेस की। ब्रिटिश पार्लियामेंट ने वॉइसरॉय और गवर्नर जनरल बैठा रखा था, जो प्रिंसली स्टेट से डील करता था। और गवर्नर जनरल आदमी एक ही था, वाइसरॉय एंड गवर्नर जनरल, ये एक ही आदमी है, एक पोस्ट है, मतलब इस पे कभी भी कोई लेडी नहीं आई, एक ही पोस्ट है। वॉइसरॉय का काम है प्रिंसली स्टेट से डील करो, गवर्नर जनरल का काम है ब्रिटिश इंडिया का एडमिनिस्ट्रेशन देखो। वॉरेन हेस्टिंग भारत का पहला गवर्नर जनरल रहा, उस पर करप्शन का मुकदमा ब्रिटिश पार्लियामेंट में चला, उसके जितने भी उससे जलने वाले जो थे उन्होंने उसको फंसा दिया था, लेकिन वो निकल कर आ गया बाहर। पहला वॉइसरॉय और गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। आखिरी वाइसरॉय और गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबैटन था। और पहला भारतीय गवर्नर जनरल श्री चक्रवर्ती राजगोपालाचारी राजा जी ये थे। एग्जाम के लिए ये चारों आपको बहुत अच्छे से याद रखने होंगे। सारी डिटेलिंग प्रेसिडेंसीज की यहाँ दे दी है हमने 1640 से जो मद्रास प्रेसिडेंसी बनी। ये चार्ट में आप पूरा फिर से याद कर लें एक बार।
और 1909 तक कहाँ तक फैल गई। बॉम्बे जो 1687 में बनी 1909 तक, इसमें पाकिस्तान भी शामिल था। और बंगाल प्रेसिडेंसी जो 1690 में बनी, उसका मैप आप देख सकते हैं। यहीं से अंग्रेजों के पाँव जमने शुरू हुए थे, पूरा पूरा बांग्लादेश और बाद में बर्मा का बड़ा हिस्सा। तो किस दौरान किसके कानून कहाँ लागू होते थे ये भी आपके सामने है, देख लीजिए एक बार अच्छे से। PRINCELY STATES पर बेसिकली कुछ भी लागू नहीं होता था, उनके अपने कानून थे। कौन कौन से कानून कब कब आए, कैसे एवोल्यूशन हुआ, ये हमने पिछले मॉड्यूल्स में बहुत अच्छे से पढ़ा दिया है दो बार। इसलिए इस मॉड्यूल में इसको सिर्फ यहाँ आपको हम देंगे, लेकिन इसको यहाँ पढ़ाने का स्कोप नहीं है, ठीक है। याद रखना बेटा, सब ये इतना शानदार नोट्स है कि आपको कोई कंफ्यूजन होना ही नहीं है, बस समय देके एक बार पढ़ना पड़ेगा अच्छे से, ठीक है। और ये आपकी मेमोरी को रिफ्रेश कर देते हैं। संसद का पूरा का पूरा एवोल्यूशन जो भारत की संसद का हुआ है उसे हमें भूलना नहीं है, ये आप अच्छे से देखें और समझें। याद आ गया ना? और जिन स्टूडेंट्स ने अभी पुराने मॉड्यूल के लेक्चर नहीं किए हैं वो आप आराम से समय निकाल के कर लें, ये सब वहाँ मिलेगा आपको। चलिए अब आते हैं 1947 की सिचुएशन, क्योंकि हमारा इस पूरे मॉड्यूल में फोकस मैंने कहा था पहले तीन लेक्चर में भारत राज्य व्यवस्था का जो वर्तमान ढांचा तैयार हुआ है उस ढांचे को हमें अच्छे से स्टडी करके समझना है। तो PRINCELY STATES of India the 1947 situation, इसको समझना शुरू करते हैं और उसके बाद पॉलिटिकल इंटीग्रेशन पर आएँगे। तो दोस्तों अभी हमने आपको जो बताया उसको एक बार फिर से याद कर लीजिए। पाँच बड़े PRINCELY STATES direct relation with the viceroy, और इन पाँचों में एक रेसिडेंट को बिठा दिया गया था। बड़ौदा, हैदराबाद, जम्मू कश्मीर, मैसूर, ग्वालियर। आबादी आपके सामने है। बड़ौदा के राजा मराठा हिंदू, हैदराबाद सुन्नी मुसलमान, जम्मू कश्मीर डोगरा हिंदू, मैसूर कन्नडिगा हिंदू, ग्वालियर मराठा हिंदू।
पाँच एजेंसीज थी केंद्र सरकार के डायरेक्ट कंट्रोल में और एक सौ अट्ठावन PRINCELY STATES को हैंडल करती थी। Central India agency, Gwalior residency, Balochistan agency, Rajputana agency, eastern states agency. 88, 2, 3, 23, 42 princely states. तो जो सेंट्रल इंडिया एजेंसी थी उसमें इंदौर, भोपाल, रीवा और पिचासी छोटे छोटे राज्य। ग्वालियर रेसिडेंसी थी रामपुर, बनारस स्टेट्स। बलूचिस्तान, कलात, लासबेला, खरान। राजपुताना, उदयपुर, जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, 19 और। ईस्टर्न स्टेट कूच बिहार, त्रिपुरा, मयूरभंज, 39 और। देख रहे हैं ना, ये आपके पास 1940s का मैप है। इसमें आपको ये सारी एजेंसीज के नाम दिखाई देंगे। ठीक है। तीसरा, सिक्किम, ब्रिटिश गवर्नमेंट का प्रोटेक्टोरेट। डेफिनेशन में आपको बता दी थी हमने। जो प्रिंसली स्टेट प्रोविजनल गवर्नमेंट्स की सूजरेंटी यानी अधिराज्य के नीचे आते थे, मद्रास प्रोविंशियल गवर्नमेंट पाँच PRINCELY STATES में नजर रखती थी। त्रावणकोर, कोचीन, पद्दुकोट्टाई दो और। Bombay provincial government 354 princely states, Kolhapur, Kutch, Junagadh, Nawanagar plus 349 छोटे छोटे। आप देख रहे हैं कितना बटा हुआ है सब कुछ, इसीलिए तो राज कर गए अंग्रेज। इतने छोटे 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 में सब बट चुका था भारत कि अंग्रेजों के लिए इनको पकड़ना बहुत आसान हो गया। और बस कंटिन्यूअस डिवाइड एंड रूल हर तरीके से, और हम लोग डिवाइड हो गए। सेंट्रल प्रोविंसेस में 15, कालाहांडी, बस्तर प्लस 13। पंजाब में बहावलपुर, पटियाला, नाभा, जींद, कपूरथला, फरीदकोट, तेहरी, खैरपुर और 25। आसाम में मणिपुर और 25 खासी स्टेट। ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स। ब्रिटिश इंडिया की प्रोविंसेस 17 थी 1947 में, जो सीधे उनकी प्रॉपर्टी थी, मतलब जो PRINCELY STATES नहीं थे। Ajmer, Merwara, Andaman Nicobar, Assam, Balochistan, Bengal, Bihar, Bombay, central provinces and Berar, Berar, Coorg, Delhi, Madras, north west frontier, Orissa, Panth Piploda, Ratlam, Punjab, Sindh, United provinces. 11 Bharat में आ गए।
तीन पाकिस्तान चले गए और तीन का पार्टीशन हुआ। बलूचिस्तान पाकिस्तान गया, बंगाल का विभाजन हुआ, पंजाब का विभाजन हुआ, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पाकिस्तान गया, सिंध पाकिस्तान गया, आसाम का विभाजन हुआ ईस्ट पाकिस्तान के लिए। समझ गए? <coughs> तो एक ऐसी खतरनाक खिचड़ी बनी हुई थी साउथ एशिया में जिसमें शेप, साइज सब तरह के अवेलेबल थे। अंग्रेजों को एक बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई थी कि ये PRINCELY STATES को जो करना है करने दो इंटरनली, कोई इनको ह्यूमन राइट्स की, कानून व्यवस्था की नहीं पड़ी थी अंग्रेजों को। जब तक कि उनको वहाँ से टैक्सेस मिल रहे हैं, रेलवेज और टेलीग्राफ लाइनों के निकलने का रास्ता मिल रहा है, और वो PRINCELY STATE वाला चुपचाप ऐश कर रहा है पड़े हुए अपने स्विमिंग पूल में चालीस औरतों के साथ, तब तक अंग्रेजों को कोई फर्क नहीं पड़ता था, क्योंकि उनको क्या करना, टैक्सेस मिल रहे हैं, वहाँ पे रेसिडेंट बैठा हुआ है, सेना के लिए पैसा आ रहा है। So they had no interest in troubling them at all. तो नागरिकों के जीवन की क्वालिटी बहुत गिरती चली गई, क्योंकि कोई सुनवाई ही नहीं थी कहीं पे। ब्रिटिश प्रोविंसेस में तो फिर भी ब्रिटिश कॉमन लॉ, थोड़ा सा मॉडर्न वेस्टमिंस्टर सिस्टम वाली style, rule of law, Indian penal code, बाकी जगह तो ये कुछ नहीं था। जहाँ पे थोड़े पढ़े लिखे प्रोग्रेसिव फॉरवर्ड लुकिंग राजा थे, मतलब प्रिंसेस थे, उन्होंने कुछ किया, नहीं किया तो नहीं किया। पावर का फ्लो समझ लें, राजा रानी यानी कि क्राउन, ब्रिटिश पार्लियामेंट, एक्चुअली इनका इन पे पूरा कंट्रोल है सत्रहवीं सदी से। Secretary of state India office London में बैठता था, इंडिया का पूरा कंट्रोलर। उसके नीचे वॉइसरॉय गवर्नर जनरल बैठता था इंडिया में, जो सीधे सेंट्रल गवर्नमेंट चलाता था। पाँच एजेंसी, 158 PRINCELY STATES, सत्रह प्रोविंशियल गवर्नमेंट, पाँच प्रोविंशियल गवर्नमेंट, 445 PRINCELY STATES, और पाँच बड़े PRINCELY STATES में रेसिडेंट बिठा रखे थे और एक सिक्किम प्रोटेक्टोरेट चला रखा था। हमेशा याद रखना, PRINCELY STATES का मतलब है जो अधिराज्य दर्जा है क्राउन के अंडर, और प्रोविंसेस यानी मेरी खुद की जमीन, डायरेक्ट कंट्रोल, अंग्रेजों का खुद का सीधा कंट्रोल, वहाँ कोई राजा रजवाड़ा नहीं है।
बहुत प्यारा चार्ट है। एक मिनट का समय दे रहा हूं, अच्छे से देख लो। मेरा टोस्ट और ऑमलेट बन के आ गया है, मॉर्निंग ब्रेकफास्ट। मैं थोड़ा सा दस मिनट में मेरा टोस्ट बढ़िया बटर लगा, एकदम क्रिस्प रेड टोस्ट आया है। हाँ हाँ, आपके मुंह में भी पानी आ रहा है। उस पर बढ़िया मक्खन एकदम चुपड़ के लगाया है दोनों टोस्टों पे, टोस्टों <laughs> और साथ में बढ़िया दो अंडे का ऑमलेट है, हरी मिर्ची अच्छी डाली हुई है उसमें, खूब फेंट के बनाया तो बढ़िया अच्छा फ्लफी बना है। थोड़ी चीज़ भी डलवा ली मैंने ऊपर से, मज़ा आएगा यार उसके बिना। थोड़ा टमाटर भी काट के डलवाया। तो मैं बस दस मिनट में आया, आप तब तक ये चाट बना लीजिए। मुंह में आते पानी को रोको बेटा। अब चलते हैं political integration of India, the princely states as exploiters. जब हम पॉलिटिकल इंटीग्रेशन पर आएंगे, राजनीतिक एकीकरण पर, तो यहां पर हमको इक्कीस बिंदुओं को समझने की आवश्यकता है। क्या बात कर रहे हो सर, इक्कीस पॉइंट सुबह सुबह? हाँ बिल्कुल। The structure of the British Raj was such that the national freedom struggle of Indian National Congress had its impact in the British provinces, but the princely states were largely untouched. तो ब्रिटिश राज की संरचना का कमाल कुछ ऐसा था कि जो पूरा नेशनलिस्ट आंदोलन फ्रीडम के लिए चला, उसका नेतृत्व जिसका इंडियन नेशनल कांग्रेस ने किया, जिसमें सारे दिग्गज थे, उसका प्रभाव ब्रिटिश प्रोविंसेस में सबसे ज्यादा आया, PRINCELY STATES में नहीं आ पाया। वहां पर राजा अलाउ ही नहीं करते थे। तो ऑल इंडिया पीपल्स कॉन्फ्रेंस और princely state people's conference, basic idea, उन लोगों ने अपने अपने अलग अलग समूह बनाए। किसी भी प्रिंसली स्टेट के नागरिक उसी स्टेट के सब्जेक्ट थे, वो ब्रिटिश सब्जेक्ट नहीं थे, प्रजा। आप समझ रहे हैं? तो 1947 के बाद जो एक चीज बदली भारत में, हम सिटीजन बन गए, हम सब्जेक्ट्स नहीं थे। 1947 के पहले आप और मैं, हमारे पूर्वज नागरिक तो थे ही नहीं, हम सब प्रजा होते थे। और प्रजा की क्या औकात होती है ये तो आपको पता ही है, प्रजा की कोई औकात नहीं होती। अगर राजा बर्बरता पर उतर आए तो कोई बचा ही नहीं सकता है प्रजा को। सिटीजन्स की औकात होती है, क्योंकि पार्ट थ्री फंडामेंटल राइट्स आपको अवेलेबल है। भारत के 5000 साल के इतिहास में पहली बार 1950 में 26 जनवरी को आपको और हमें नागरिक बनाया गया और सबको बराबर कर दिया गया और फंडामेंटल राइट्स मिल गए। ऐसा कभी हुआ ही नहीं था हजारों सालों में। इसीलिए बहुत से लोगों को उससे बहुत सारी तकलीफ है, क्योंकि इतिहास में जो दबंग समूह बन गए थे, सारी दबंगाई खत्म थ्योरी में।
प्रैक्टिस में जो भी हो, और सब एक पटरी पर आ गए, एक बिल्कुल लेवल पर लाके रख दिया और आप सेंटर ऑफ स्टेट हो गए। नागरिकों के फंडामेंटल राइट अनटचेबल हैं, उनको कोई नहीं खराब कर सकता, इनवायलेबल हैं। और कम्युनिटी और ग्रुप्स अब ये है ही नहीं केंद्र बिंदु में, सिटीजन आ गया। तो ये एक क्रांति थी, बहुत ही बड़ी क्रांति, जो अभी तक मुकम्मल होने का इंतजार तो कर रही है, धीरे धीरे हो रही है। ब्रिटिश प्रोविंसेस में सेंट्रल गवर्नमेंट और the provincial government more और लेस यूनिफॉर्मली ही शासन चला करता था। ब्रिटिश सब्जेक्ट्स को मोटे तौर पर एक समान अनुभव ही होते थे। 1920 में कांग्रेस का रेजोल्यूशन नागपुर सेशन में जब आया तो उसमें भारत के सैकड़ों रियासतों से अपील की गई कि आप अपने अपने राज्यों में रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट बनानी शुरू करो। लेकिन रियासतों के लोग भले ही कांग्रेस की सदस्यता ले सकते थे, लेकिन उससे कुछ हो नहीं पाता था। तो उन्हें अपने अपने स्थानीय प्रजामंडल बनाने पड़े, स्टेट पीपल्स कॉन्फ्रेंस, प्रजा वहां की जनता, मंडल उनका ग्रुप। 1934 में भी गांधी जी ने यह बात बिल्कुल साफ कर दी थी कि कांग्रेस रियासतों में घुसपैठ नहीं करेगी। उसका रीजन था, गांधी जी, पटेल, ये सब बड़े चतुर लोग थे। इनको एक बात ये मालूम थी, साढ़े पांच सौ राजे रजवाड़ों से पंगे कौन लेगा, उन पे तो कोई कंट्रोल ही नहीं किसी का। और अगर कांग्रेस वहां घुसी और वहां का कामकाज <coughs> ठप हुआ तो अंग्रेज तो उनकी तरफ से बोलेंगे, तो राजा दमन पर उतर आएगा और दमन में सीधे गोलियां चलेंगी और लाखों लोग मारे जाएंगे, और उससे हासिल कुछ होगा नहीं, क्योंकि साढ़े पांच सौ शत्रु हैं सामने। और ये जितने राजे रजवाड़े थे, इनके लिए अंग्रेज तो दुश्मन थे ही नहीं ना, अंग्रेज तो दोस्त थे इनके। आपको समझना पड़ेगा इस बात को। The 550 princely states of India, उनके लिए कोई भारत माता की जय का नारा थोड़ी था। ये तो सारा कॉन्सेप्ट 50 के बाद आया भारत में। उसके पहले ये लोग खुद की सत्ता, खुद का पैसा, खुद का ऐशो आराम, खुद की सुरक्षा, खुद के परिवार, मेरा बेटा आगे राजा बन जाए, अंग्रेज को नाराज नहीं करना, बस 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 बस, इसके अलावा कुछ भी नहीं। आई होप आपको फंडा समझ में आ रहा है। तो गांधी जी नॉन इंटरफेरेंस करते रहे, लेकिन बार बार यह बोलते रहे कि नागरिकों को मूलभूत अधिकार दे दो यार।
ब्रिटिश प्रोविंसेस में भारत के लोगों को शिक्षा, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन, इंडस्ट्री से फ़ायदा होने लगा। PRINCELY STATES ने इन सब का विरोध किया, क्योंकि अगर लोगों को शिक्षा दे दोगे तो वो तो उठ के आंदोलन कर देगा, उसको तो गवार, पिछड़ा, मूर्ख बना के रखो, दकियानूसी, <coughs> तो वो प्रजा बनी रहेगी सदियों तक। तो PRINCELY STATES इन सब प्रोग्रेसिव मेजर्स का आमतौर पर विरोध करते थे। कुछ लोग नहीं भी करते थे, बट मोस्टली वो, उनको बहुत डर था इन चीजों से। अंग्रेजों को अपने स्वार्थ के लिए कई चीजें करनी पड़ रही थीं। अब ब्रिटिशर्स ने PRINCELY STATES पे कभी दबाव नहीं डाला कि भाई तुम कॉलेज खोलो, स्कूल खोलो, इंग्लिश में एजुकेशन दो, क्योंकि क्यों छेड़ना, चुपचाप टैक्स भर रहा है, विद्रोह करने की अब उसकी कोई ताकत रही नहीं है, मरने दो। और सही अप्रोच थी अगर मैं अंग्रेजों की नजर से देखूँ तो। भारत के लोगों का शोषण PRINCELY STATES में कई गुना ज्यादा हो रहा था, क्योंकि वहाँ क्या होता था कि जो किसान थे, पेजेंट्स, बहुत हेवी टैक्सेस थे, गुलामी की प्रथा आम थी, राजा रजवाड़े बदले में उनको न प्यार देते थे न पैसा देते थे। जितने भी कारीगर और हैंडीक्राफ्ट्समैन थे, ब्रिटेन से आ रही मैन्युफैक्चर्ड गुड्स ने इन सबको जॉबलेस कर दिया। और राजे रजवाड़े नई इंडस्ट्रीज लगाने के खिलाफ थे, तो नौकरियाँ मिल नहीं रही थी। जो मध्यम वर्ग था उनको शिक्षा ब्रिटिश इंडिया जैसी नहीं मिल रही थी, उनके पास कोई अधिकार भी नहीं थे। प्रेस पर सब तरह की पाबंदियाँ लगा दी थी राजे रजवाड़ों ने। तो जब 1885 के बाद इंडियन नेशनल कांग्रेस का आजादी का आंदोलन अगले 30-40 साल में मैच्योर हुआ, तो हर स्टेट के लोगों को यह समझ में आने लगा कि भाई हमें ही कुछ करना पड़ेगा अब तो। लेकिन प्रॉब्लम यह थी कि इन प्रिंसेस के सिर पर अंग्रेजों का हाथ था, तो जब जब रिवोल्ट हुई अंग्रेजों ने गोलियाँ और बंदूक सप्लाई कर दी। मेवाड़ का पेजेंट मूवमेंट, त्रावणकोर मैसूर के रिवोल्ट, सब जगह अंग्रेजों ने राजाओं को बोला चलाओ गोली। इस बीच प्रजा परिषद का उदय होता है। बड़ौदा 1917, काठियावाड़ 1921, प्रजा परिषदें बनना शुरू हो गई। पीपल्स कॉन्फ्रेंस यानी प्रजा परिषद, इनकी वार्षिक सभाएँ होने लगी। समझ में आ गया?
और इन सभाओं में इंडियन नेशनल कांग्रेस के बड़े बड़े लीडर्स को स्पीच देने बुलाया जाने लगा। इन्हीं सभाओं में जवाहरलाल नेहरू ने अनेक बार राजाओं को चेतावनी दी कि जिस दिन देश आज़ाद हुआ, यदि तुमने देश छोड़ने का सोचा, सेना भेजकर तुमको कुचल दिया जाएगा। मतलब इतने धमकी भरे स्वर में था वो कि आज यकीन नहीं होता कि नेहरू जी ऐसी भाषा यूज़ कर सकते हैं। तो इतिहास में बहुत कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं जो लोगों को पता ही नहीं है, लेकिन अब आपको पता है, अच्छी बात है। ये दोनों शिल्पकार थे इस पूरी प्रोसेस के 20 साल तक। अब आप देखेंगे पॉइंट नंबर 11 में All India State People's Conference. जब साइमन कमीशन 1927 में अपॉइंट हुआ था, आपको पता ही है, Montagu Chelmsford reform, government of India act 1919 का रिव्यू 10 साल में होगा करके, <coughs> तो उस वक्त Harcourt Butler Indian states committee बनाई गई थी कि केंद्र सरकार वॉइसरॉय यानी क्राउन का रिप्रेजेंटेटिव और स्टेट्स के बीच के रिश्ते सुधारने हैं तो भाई रिश्तों को कैसे सुधारा जाए। Harcourt Butler Indian states committee, ये याद रखिएगा। PRINCELY STATES में जितने भी राष्ट्रवादी लोग थे, बलवंत राय मेहता, मणिलाल कोठारी, जी आर अभ्यंकर, उन्होंने all India state people conference को 27 दिसंबर को 1927 में मीटिंग कन्वीन की। 700 डेलीगेट आ गए, उन्होंने सोचा नहीं था इतने लोग आएँगे। और अब इन लोगों ने मांगे उठाई कि भाई गवर्नेंस रिफॉर्म्स दीजिए, पब्लिक रेवेन्यू और प्राइवेट एक्सपेंसेस ऑफ रूलर्स अलग-अलग कीजिए। जो राजे रजवाड़े थे उनकी रुचि थी कि मेरे पास <coughs> रॉयल्स रॉयस की गाड़ियों का कितना बड़ा कलेक्शन बनता है, कोई 10 खरीद रहा है, कोई 20 खरीद रहा है, कितना बड़ा मेरा महल बनता है, मेरी जो वाइफ है 1 2 3 4 जितनी भी या 50 60, उनके पास कितने गहने और हीरे जवाहरात हैं। ये किसके पैसे से हो रहा है? ये प्रजा के पैसे से हो रहा है। तो खुलकर ये मांग आई कि राजा के पर्सनल खर्चे और जनता के टैक्स, इनके बीच कोई लिंक नहीं होना चाहिए। जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव को सेपरेट करो, क्योंकि राजा ही जुडिशरी और राजा ही एग्जीक्यूटिव। तो इसी आर्बिट्ररीनेस के साथ तो 1215 एडी में मैग्ना कार्टा लिबर्टेटम हुआ था लंदन में, इंग्लैंड में, जिससे राजा की ताकतों पर बहुत अंकुश लगे थे।
बस वही चीज़ 1927 में हो रही है भारत में 700 साल बाद। अब ये जो all India state people conference थी, ये एंटी फ्यूडल तो थी, सामंतवाद विरोधी तो थी, लेकिन ये कई बार एंटी इंपीरियल नहीं थी, मतलब राजशाही विरोधी, जैसे कि कांग्रेस थी। ऐसा क्यों? क्योंकि ये लोग फ्यूडलिज्म बिल्कुल सीधे सीधे फेस कर रहे थे, तो ये उससे पहले लड़ना चाहते थे। अब एआईएसपीसी ने भारत के पूरे साढ़े पाँच सौ राज्यों के संघर्ष को एक अखिल भारतीय स्वरूप देने का तय किया। एआईएसपीसी चाहती थी कि स्टेट्स को भारत का इंटीग्रल हिस्सा माना जाए और लंदन में राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में उनको जगह मिले। अंग्रेजों ने मना कर दिया, क्योंकि अंग्रेज बहुत क्लियर थे, राजे रजवाड़ों को ऐश करने दो, पॉलिटिकल एग्जिस्टेंस खत्म कर दो इन सबका। अब अगर आपने राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में उनके प्रतिनिधि भेजे तो पॉलिटिकल अवेयरनेस आ जाएगी, अवेयरनेस आएगी तो सारा खेल बिगड़ जाएगा। ये बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट था। तो अब एआईएसपीसी ने कांग्रेस को बोला कि आप एक ऑल इंडिया फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन की मांग करो जिसमें ब्रिटिश प्रजा और स्टेट्स की प्रजा सबके लिए सेम अधिकार हो। और ये वो पॉइंट था जब भारत की आजादी का नेशनल मूवमेंट और एंटी फ्यूडल स्टेट्स मूवमेंट एक दिशा में अलाइन हो गए। समझ में आया? तो जब यह हुआ तो भारत के जितने भी लालची, धूर्त और बदमाश राजे रजवाड़े थे, उन्होंने कार्रवाई करना शुरू की। हैदराबाद का निजाम बोलता है कि यह सब मुसलमानों के खिलाफ साजिश है। कश्मीर का राजा बोलता है हिंदू खतरे में है। त्रावणकोर वाला बोलता है ये ईसाई चर्च करवा रहा है। <coughs> फाइनली कांग्रेस ने 1938 के हरिपुरा सेशन में, जब नेताजी बोस अध्यक्ष थे, इंडिपेंडेंस ऑफ PRINCELY STATES को पूर्ण स्वराज की उद्घोषणा में जोड़ लिया। अगले साल त्रिपुरी सेशन 1939 में एआईएसपीसी के साथ हाथ मिला के कांग्रेस काम करेगी बोला। नेहरू अगले ही साल एआईएसपीसी के अध्यक्ष बना दिए गए और इस समय नेहरू और नेताजी बोस ये कांग्रेस में एकदम शीर्ष पे थे, सबसे ऊपर तो गांधी जी ही थे। बाद में नेहरू ने उदयपुर 1945, ग्वालियर 1947 सेशंस की अध्यक्षता की।
All India State People Conference. और यहाँ से राजाओं को चेतावनियाँ जारी हुई कि होश में रहो, हद में रहो, क्योंकि तुम्हें कुचल दिया जाएगा स्वतंत्रता के बाद। अब यह मूवमेंट बहुत ही स्ट्रांग हो गई और यह क्लियर था कि अब अंग्रेज़ जाने वाले हैं। तो जितने साढ़े पाँच सौ, छह सौ राजे रजवाड़े थे, उनमें से ज़्यादातर बिल्कुल घबरा उठे थे। वो सब मोटे तौर पर यह चाहते थे कि आज़ाद हो जाएँ और अपना देश अलग हो जाए। हर राजा यह सोचता था। शुरू शुरू में अंग्रेज़ों ने इस आग में अच्छा खासा घी डाला, लेकिन उसके बाद लॉर्ड माउंटबेटन को यह अक्ल आ गई कि सैकड़ों टुकड़े हो गए तो लेने के देने पड़ जाएँगे। PRINCELY STATES वैसे ही बहुत वीक थे और पीपल्स मूवमेंट अब बहुत स्ट्रांग थी। अंग्रेज़ों ने डेढ़ सौ सालों तक जो काम किया था, अब उस पैरामाउंटसी को रातों रात खत्म करना था। तो माउंटबेटन यह समझ गया कि पचास सौ, डेढ़ सौ, दो सौ टुकड़ों वाला भारत किसी के भी काम नहीं आने वाला है। Balkanisation. The princess had a mix feeling. Plus Bharat Pakistan विभाजन का मुद्दा अभी सर पर तलवार बनके लटक रहा ही था। सारे पॉइंट समझ में आ गए? बहुत जटिल समय रहा है ये। इस समय की जो जटिलता है उसे जब आप पूरा गहराई में उतर के पढ़ते हैं तब आपको समझ में आता है कि ये आने वाले पंद्रह सालों की चुनौती काफी विशाल चुनौती थी। आइए अब बात करते हैं गेटिंग इट ऑल टुगेदर। तो अब समस्याएँ तो सारी देख ली, तो अब आ जाते हैं पोस्ट 1947 सिचुएशन पर। ठीक है, आइए 11 पॉइंट्स में थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करें। जब अंग्रेज फाइनली भारत छोड़ के जाने लगे तो ब्रिटिश संसद ने आनन फानन में इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 18 जुलाई को इनैक्ट कर दिया और ब्रिटिश इंडिया उसे दो हिस्सों में बांट दिया गया, दो डोमिनियन स्टेट्स में, इंडिया और पाकिस्तान।
अभी रियासतों का क्या करना है? PRINCELY STATES तो अपने जगह खड़े हैं ना सारे के सारे। उनके ऊपर जो ब्रिटिश सूजरेंटी थी वो अचानक से 15 अगस्त 1947 को समाप्त हो गई। भारत में और पाकिस्तान में एक एक गवर्नर जनरल दोनों जगह अपॉइंट कर दिया गया, लेकिन दोनों ही देशों की संविधान सभाओं को 100% लेजिस्लेटिव अथॉरिटी ट्रांसफर हो गई। जो चाहे कानून बनाओ। यही भारत की पहली इंटरिम पार्लियामेंट थी। आप समझ गए ना, सुबह वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का काम करती थी, शाम को पार्लियामेंट का काम करती थी। अब अंग्रेज अपनी बदमाशी दिखा गए। उन्होंने भारत के PRINCELY STATES को बोला, इंडिया ज्वाइन कर लो या पाकिस्तान ज्वाइन कर लो या स्वतंत्र हो जाओ। मतलब जाते जाते फाइनली गड़बड़ कर गए। आप समझ रहे हैं ना? सो माय डियर स्टूडेंट्स, 100 सालों से भी लंबे समय से, 1840 से ट्रेड और कॉमर्स की आवश्यकताओं में जो अलग-अलग संधियाँ हुई थी, PRINCELY STATES और ब्रिटिश प्रोविंसेस आपस में बंध गई थी। मैंने आपको बोला था ना, रेलवे, टेलीग्राफ, इन सब की लाइनें तो अल्टीमेटली क्रिस क्रॉस करके डलती थी सब तरफ। तो कोई भी अपने आप में आइलैंड तो था नहीं भारत में PRINCELY STATE। तो ये सब इतना कॉम्प्लेक्स था कि कांग्रेस ने लॉर्ड माउंटबैटन को समझा बुझा के तैयार कर लिया कि भाई तुम अगर सैकड़ों टुकड़े करवाओगे तो तुम्हारी 100 साल की मेहनत सब खत्म हो जाएगी। हमें अगर उसी को आगे ले जाना है तो तुम्हें इन जनरल बैल्कनाइजेशन के फोर्सेस को फेवर नहीं करना होगा, उन्हें ठंडा करना होगा। मैं आपको एश्योर करता हूँ डियर स्टूडेंट्स कि ये एक ऐसा समय था कि कुछ भी हो सकता था। हम जिस खूबसूरत भारत का मानचित्र आज देख रहे हैं, हम उसको टेकन फॉर ग्रांटेड कि ए, ऐसा ही तो होना था, और हम रोते रहते हैं पाकिस्तान कट गया, और वो जायज भी है, हमारा रोना साथ में रहता तो साउथ एशिया बहुत ताकतवर होता। मैं तो हमेशा से कहता हूँ कि भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश एक हो जाने चाहिए। उसके तीन बहुत बड़े फायदे होंगे। पहला, हिंदुओं और मुसलमानों की आबादी बराबर हो जाएगी, एक सच्चा सेक्युलर स्टेट बन जाएगा।
दूसरा, हमारी मिलिट्री शक्ति अनाप शनाप बढ़ जाएगी। और तीसरा, हमारा जीडीपी डबल से भी ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि ट्रेड और कॉमर्स बिल्कुल बंद पड़ा हुआ है भारत पाकिस्तान का, जो बहुत बड़ा इंजन हो सकता है, और हमारे एक्सपोर्ट्स एकदम से बढ़ेंगे। तो ये तीनों देश एक हो जाएँ, इसमें तीनों का ही फ़ायदा है, सामाजिक रूप से, धार्मिक रूप से, आर्थिक रूप से, सैन्य रूप से, भू राजनीतिक रूप से। लेकिन अब राजनीति इतनी दूषित हो चुकी है कि ये एकीकरण प्यार मोहब्बत से संभव है ही नहीं, और चाइना होने भी नहीं देगा अब तो। खैर, बात यह थी कि तब अगर 25, 50, 60, 70 PRINCELY STATES फाइनली टूट के अलग हो गए होते तो साउथ एशिया का पूरा मानचित्र आज एकदम ही अलग होता। हम बहुत खुशकिस्मत हैं कि एक बड़ा रोबस्ट मैप फाइनली बना। नेहरू ने सभी PRINCELY STATES को एक अंतिम चेतावनी 1946 में दे दी कि भाई तुम कमजोर लोग हो और तुम मेरी सेना के साथ लड़ नहीं पाओगे, इसलिए सोचना भी मत। और दूसरी चेतावनी नेहरू ने यह दी कि 1947 के बाद there will be no divine right of kings. होता है ना, राजा राजा क्यों होता है भाई? पिछले हजारों सालों में जो सबसे बड़ा फ्रॉड राजाओं ने किया है कि हम तो भगवान के बच्चे हैं, हमको तो ऊपर से भेजा गया, and we have a divine right to rule, और सारे लोग सरेंडर हो जाते हैं। राजा चलता ही इसी पे, डिवाइन राइट टू रूल पे। नेहरू ने साफ कर दिया कि तुम्हें अगर इतनी सी भी गलतफहमी है कि यह दैवीय शक्ति, दैवीय अधिकार शासन करने का तुम्हारा बना रहेगा, हटा सावन की घटा। सारे PRINCELY STATES नेहरू से क्यों कट्टर नफरत करते थे, आपको शायद अब समझ में धीरे धीरे आ रहा होगा। उन्हीं PRINCELY STATES से जुड़े हुए समूह और संगठन नेहरू से लगातार नफरत करते रहे, ये सारी धमकियों की वजह से, जिसकी वजह से भारत एक बना। फिर उसके बाद पटेल ने यह साफ किया कि अंग्रेजों की पैरामाउंसी खत्म हो रही है, इसका मतलब तुम्हारी सोवरेंटी शुरू हो रही है, ऐसा मत समझ लेना। PRINCELY STATES को बोला कि तुम अंग्रेजों के तलवे के नीचे दबे पड़े थे सौ डेढ़ सौ सालों से, वो जा रहे हैं, तो तुम सोवरेन हो गए, ये मत सोचना तुम भारत का हिस्सा बनने जा रहे हो, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में आके बैठो चुपचाप। आपको समझ में आया? अब सरदार पटेल और उनके सेक्रेटरी वीपी मेनन ने स्टेट डिपार्टमेंट का चार्ज लिया और बेहद मीठी भाषा का इस्तेमाल किया।
दो संधियाँ करवाई स्टेट्स डिपार्टमेंट ने, standstill agreement, IOA, instrument of accession, विलय दस्तावेज़। स्टैंडस्टिल एग्रीमेंट का मतलब है जो पहले से जैसा चलता चला आ रहा है, वो आगे वैसा चलता चला जाएगा, हम ऑनर करेंगे एग्रीमेंट्स को। इससे क्या हुआ कि ये सब राजे रजवाड़े शांत हो गए। नहीं तो बेवजह की चिल्लपों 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 सुबह से शाम होती तो सरदार पटेल का समय खराब होता। तो उन्होंने कहा स्टैंड स्टिल, कोई दिक्कत नहीं है। तो लोग चुप हो गए। इंस्ट्रूमेंट ऑफ़ एक्सेशन कि भाई जो राजा है वो स्वतंत्र भारत को एक्सीड कर रहा है, शामिल हो रहा है, और उसके लिए कुछ विषय भारत को हैंड ओवर कर देगा, defence, external affairs, communications. Sardar Patel ने एक और बहुत चतुराई से फेवरेबल टर्म्स दे दी, retention of title, no prosecution for cruelty, slow democratisation. भाई सबको अपने साथ लेके चलना है ना, मजबूरी अगर 50-25 खड़े हो गए, हर जगह सेना थोड़ी भेज पाओगे। और पटेल और मेनन ने साम दाम दंड भेद से यह संदेश सब तक पहुँचा दिया कि कुछ ही महीनों में ये शर्तें कड़ी हो जाएँगी। तो अभी बहुत अच्छी स्वीट डील मिल रही है, इसे ले लो। ये दोनों जानते थे कि एक बार ये सारे आ गए, एग्रीमेंट हो गए, उसके बाद इनको कभी भी क्रश कर सकते हैं, लेकिन पहले आए तो सही। अब ये जो 500-600 राजे रजवाड़े थे, इनके सामने स्थिति बहुत खराब हो गई। पहली चीज ये थी कि अंग्रेज़ सर पे से हाथ हटा के भाग गए, जनता भयंकर गुस्से में सब तरफ़, और इंडिया का रिपब्लिक अच्छे मीठी डील दे रहा है। तो मैक्सिमम लोग आगे बढ़ के आए और बोले पटेल साहब को कहाँ साइन करना है बताइए। बहुत कम थे जो मिसचिफ मेकर थे कि जिन्होंने पटेल को जाके बोला जाओ जाके पहले उस आदमी का साइन लेकर आओ जो लंदन चला गया, जाओ जाके पहले उस आदमी का साइन लेकर आओ जिसने मेरी सेना खत्म कर दी, जाओ जाके पहले उस आदमी का साइन लेकर आओ जिसने डॉक्ट्रिन ऑफ़ लैप्स लगा दिया, उसके बाद उसके बाद सरदार तुम जिसका कुछ भी कहोगे उस कागज़ पे साइन कर दूँगा। ऐसे बहुत कम थे जो मिस्चीवियस स्टेट्स थे। अब ये ट्रबल मेकर कौन थे? जोधपुर, जैसलमेर छोटे छोटे थे जिनको अचानक से मस्ती चढ़ गई, लेकिन जूनागढ़, जम्मू कश्मीर, हैदराबाद ये सरदार पटेल के लिए बहुत बड़ा सिरदर्द बनने वाले थे। छोटे राज्यों को तो आप कभी भी कुचल सकते हो, लेकिन बड़े राज्यों को बड़ा स्ट्रेटेजिकली कुचलना पड़ेगा, सेना का इस्तेमाल होगा ही होगा।
तो ये हेडेक जूनागढ़, जम्मू कश्मीर, हैदराबाद ने देने की ठान ली। हैदराबाद बोला कि भाई हम इंडिया का हिस्सा नहीं बनेंगे। अब भारत के बीचों बीच हैदराबाद स्टेट यानी बहुत बड़ा स्टेट था, इतना बड़ा गड्ढा, वो तो पटेल होने नहीं देंगे ना, कोई चांस ही नहीं था। ये हैदराबाद को भी पता था। अब जब प्रॉपर एंड फुल इंटीग्रेशन का समय आया, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन ने यह काम नहीं किया, क्योंकि सारे सब्जेक्ट्स सरकार के हाथ में नहीं आए थे ना। राजाओं ने डिफेंस, एक्सटर्नल अफेयर और कम्युनिकेशन तो दे दिया था, लेकिन बाकी के बहुत सारे रक्षा, विदेश मामले, संचार के अलावा मामले भारत सरकार के हाथ में अभी तक आए ही नहीं थे। तो एक कंप्लीट इंटीग्रेशन में दो, चार, पाँच, छह, आठ साल और आगे और एग्रीमेंट लगेंगे, ये सबको पता था कि जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। तो इनिशियली ये तय किया गया कि एक लूज फेडरेशन बना लो, और 1948, 49, 50 जब संविधान बनके तैयार हो रहा था तो ये सब टुकड़ों की वेल्डिंग करो फटाफट यूनिफॉर्म यूनियन ऑफ इंडिया में। ये कितना कठिन काम होगा आप समझ सकते हैं ना, और कितनी बुद्धिमत्ता लगी होगी आप समझ सकते हैं। तो एक बार ये बड़ा गोल सेट हो गया तो अब मर्जर की प्रोसेस कैसे होगी? स्टेट्स डिपार्टमेंट ने राज्यों को बोला, <clears throat> जितने भी बड़े राज्य थे, कि आप सब आपस में मर्ज होके प्रिंसली यूनियन बनाओ और उसके लिए आपस में कोवेनेंट ऑफ मर्जर पे साइन होंगे <coughs> विलय अनुबंध पर। उसके बाद जो काउंसिल बनेगी वो एक राज प्रमुख, उपराज प्रमुख का इलेक्शन करेगी। फिर वो लोग एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाएँगे और स्टेट्स को समाप्त कर दिया जाएगा। जो राजा थे उनको एनुअल पैसा मिलेगा, प्रीवी पर्स यानी आपका एनुअल अलाउंस, और ये इंदिरा गांधी ने 1969 में समाप्त कर दिया प्रीवी पर्स। तो प्रीवी पर्स जब इंदिरा गांधी ने 69 में समाप्त किया, वो इसलिए क्योंकि जो राजाओं की सिंडिकेट इंदिरा गांधी के अपोनेंट की फंडिंग कर रही थी प्राइवेट बैंकों के थ्रू, उनके खुद के राजाओं के प्राइवेट बैंक, उसको खत्म करना था। इसीलिए बैंकों को भी नेशनलाइज कर दिया, प्रीवी पर्स भी खत्म कर दिया। तो वो सब लोग इंदिरा के बहुत बड़े दुश्मन बन गए थे। अब इस सब का परिणाम यह हुआ कि सौराष्ट्र बना, मध्य भारत बना, PEPSU, United States of Rajasthan, Travancore Cochin.
अब डेमोक्रेटाइजेशन में सारी एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरीज बहुत जटिल तरीके से आपस में जोड़ी गई। आप याद कीजिए सारे स्टेट्स का अपना अलग अलग सिस्टम था। मतलब the mind boggles at the sheer thought कि स्टेट्स डिपार्टमेंट ने यह कैसे किया होगा। सेंट्रलाइजेशन एंड कॉन्स्टिट्यूशनलाइजेशन, केंद्रीयकरण और संविधानीकरण। केंद्र सरकार के लिए बहुत जरूरी था कि सभी PRINCELY STATES में यूनिफॉर्म इंप्लीमेंटेशन ऑफ पॉलिसीज होना चाहिए। तो अब मई 1948 में एक नया इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन बनाया स्टेट्स डिपार्टमेंट ने, जिसमें सभी राज प्रमुखों ने साइन किया और सबने यह वादा किया कि एक दिन हम भारत के संविधान को अपना संविधान बना लेंगे। तो अब क्या हुआ, 1950 में संविधान में, ओरिजिनल संविधान में पार्ट एबीसी तीन तरह के स्टेट्स बताए गए। Part A former British provinces of merged princely state, part B princely union plus Mysore plus Hyderabad, part C former chief commissioner provinces. जब 1956 में रीऑर्गेनाइजेशन हुआ तो स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में भाषा उसका आधार बनी और फिर संविधान में ए और बी का डिस्टिंक्शन हटा दिया गया और सी को बना दिया यूनियन टेरिटरीज। राज प्रमुख खत्म, प्रिंसली स्टेट के गवर्नर्स खत्म। और ये पॉलिटिकल इंटीग्रेशन के बाद भारत का पहला नक्शा था। आ गई बात समझ में? तो ये आपको शेप जो दिखाई दे रहा है उसका ब्रेकअप लेफ्ट साइड वाले मैप में है, उसको आप जूम इन करके स्टडी मटेरियल डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। अब आ जाइए ट्रबल मेकर स्टेट्स पे। जूनागढ़, हैदराबाद, जम्मू कश्मीर, तीनों की अपनी अलग-अलग प्रॉब्लम्स थी और तीनों को अलग-अलग ढंग से सबड्यू किया गया। सबसे पहले जूनागढ़ का जो नवाब था उसने यह उद्घोषणा कर दी कि मैं पाकिस्तान जाऊँगा, जबकि जूनागढ़ और पाकिस्तान की बॉर्डर तो मर्ज होती नहीं आपस में, they do not abut, contiguous border नहीं है और केवल समुद्र के रास्ते ही होगा।
तो जूनागढ़ के आसपास के राज्यों के साथ मिलिट्री झगड़ा शुरू हो गया। भारत सरकार को आसपास के स्टेट्स ने बोला कि भाई जरा आके इसको अकल सिखाओ। जूनागढ़ 80 प्रतिशत हिंदू आबादी थी। तो सरदार पटेल ने जूनागढ़ का एक्सेस फ्यूल, कोल, ट्रांसपोर्टेशन और बाकी चीजों से कट कर दिया और जूनागढ़ के राजा को बोला आप एक जनमत संग्रह करा लो और देखते हैं लोग क्या बोलते हैं। नवाब को समझ में आ गया कि भागना पड़ेगा, अब अंडरग्राउंड होने का समय आ गया है, जैसा एक बहुत फिलोसॉफिकल फिल्म वासेपुर में कहा था हीरो ने। तो नवाब पाकिस्तान भाग गया और फरवरी 1948 के जनमत संग्रह में लोगों ने साफ बोल दिया कि हमें भारत में विलय होना है। तो वो बड़ी ड्रामेटिक उस समय की वीडियो क्लिप्स है जब सरदार पटेल अपनी कार में एंटर कर रहे हैं जूनागढ़ में और पूरा स्टेट उनका स्वागत करने के लिए खड़ा है और नवाब भाग चुका है पाकिस्तान। तो ये कहानी खत्म हो गई जूनागढ़ की। ये जूनागढ़ का स्टेट था। अब ये पाकिस्तान में कैसे जुड़ेगा? तो नेहरू और पटेल दोनों पिछले 25 सालों के अपने स्टैंड पर कायम रहे कि यहां की जनता ही तय करेगी जो करना है और उसके लिए प्लेबिसिट होना चाहिए, जनमत संग्रह, समझ गए ना। लेकिन पाकिस्तान ने आगे बढ़ के इनको भड़काया और इनको बोला आपको हमने एक्सेप्ट कर लिया है, क्योंकि पाकिस्तान में जिन्ना ज्यादा से ज्यादा स्टेट्स को अपने पास लाना चाहते थे। तो यहां की जनता के विद्रोह के सामने उन्हें जाना पड़ा। अब यहां बड़े इंटरेस्टिंग कैरेक्टर हैं। नवाब तो भाग गया पाकिस्तान, लेकिन जो दीवान थे जूनागढ़ राज्य के वो थे शाह नवाज भुट्टो। शाह नवाज भुट्टो साहब, उन्होंने भारत सरकार को बोला आइए। उनके बेटे हुए जुल्फिकार अली भुट्टो, ये बाद में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री बने, और उनकी बेटी थी बेनजीर भुट्टो जिनका असैसिनेशन हुआ था। जुल्फिकार अली भुट्टो को जनरल जिया उल हक ने फांसी पे चढ़ा दिया था और जुल्फिकार अली भुट्टो के साथ ही इंदिरा गांधी जी ने शांति समझौते भी किए थे युद्ध के बाद, 71 के लिबरेशन वॉर के बाद। जुल्फिकार अली भुट्टो वो थे जिन्होंने शेख मुजीबुर रहमान का बांग्लादेश में इलेक्शन में इतना जबरदस्त जीतना बिल्कुल भी हजम नहीं हुआ था और इन्हीं की वजह से वो वॉर शुरू हुआ, ऐसा कई लोग कहते हैं। और इनको फिर जनरल जिया उल हक ने जेल में फांसी दे दी थी। उनकी बेटी कई साल तक जेल में सड़ती रही थी।
सारे कनेक्शन बैठ गए दिमाग में। हैदराबाद पूरी तरह से लैंडलॉक स्टेट था। 2.1 लाख स्क्वायर किलोमीटर 87 परसेंट हिंदू आबादी। वहाँ का शासक था निजाम ओस्मान अली खान। और कई सदियों से वहाँ पर एक मुस्लिम एलीट, मुस्लिम अभिजात्य वर्ग बहुत ताकतवर बन चुका था। निजाम उसके कंट्रोल में था। तो निजाम ने जून में बोला कि मैं अलग जा रहा हूँ और एक फरमान जारी किया। भारत सरकार ने बोला, भाई, नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया के बीच तुम एक इतना बड़ा स्टेट हो तो तुम्हारी ज्योग्राफी हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंट है कि हम नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया के बीच इतना बड़ा गड्ढा ये तो कभी स्वीकार कर ही नहीं सकते। और इसलिए तुम्हारे फरमान को तो हम रिजेक्ट कर रहे हैं। भारत सरकार ने मना कर दिया। तो निजाम ने बोला कि भाई मैं आपके साथ पूरा का पूरा इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन तो नहीं करना चाहता, एक बहुत ही सीमित संधि मैं आपके साथ कर सकता हूँ अगर आपने अच्छे टर्म दे दिए। भारत सरकार ने मना कर दिया। तो फिर एक टेम्पररी स्टैंडस्टिल अग्रीमेंट साइन किया गया। समझ में आ गया? अब तेलंगाना विद्रोह यहाँ पर उसी समय हुआ जो एक बहुत हिंसक विद्रोह था, पेजेंट रिवोल्ट, वहाँ के किसानों का विद्रोह, जो सामंतवादियों के खिलाफ और बाद में हैदराबाद राज्य के ही खिलाफ हो गए थे। इस पूरे के पूरे विद्रोह का नेतृत्व कम्युनिस्ट लोगों ने किया था। अब इस तेलंगाना रिवोल्ट से जुड़े हजारों लोगों को कुचलने के लिए कासिम रिजवी नाम के व्यक्ति ने निजाम की मदद करने के लिए बहुत सारे वॉलंटियर इकट्ठे किए, जिनको कहते हैं रजाकार, रजाकार सेना। इन्होंने बहुत से ग्रामीणों को मारा, चीजें बिगड़ती गईं और निजाम ने बोला कि भाई सारी चीजें हाथ से निकल रही हैं। उस्मान अली खान बोले तो मैं जा रहा हूँ यूनाइटेड नेशन और international court for justice. Sardar Patel ने कहा अब इस आदमी को जस्टिस यहीं पे देना पड़ेगा। तो भारत की सेना ऑपरेशन पोलो के तहत हैदराबाद में 13 सितंबर 1948 को घुसी। सात दिन लगे और सब कुछ कंट्रोल में आ गया। हालाँकि हजारों जानें सांप्रदायिक दंगों में चली गई। सरदार पटेल ने निजाम को हेड ऑफ स्टेट बनाए रखा तो मामला खत्म हो गया।
तो ये थी हैदराबाद की कहानी। इस पर आपको इसका बहुत डिटेल राइटअप मिलेगा। तो काफी समय तक तो पिंग पोंग का खेल चलता रहा, लेकिन फाइनली फिर सरकार ने तय करके ऑपरेशन पोलो कर ही डाला। फिर आते हैं कश्मीर पे। जहाँ तक कश्मीर का सवाल है, बहुत लंबा चैप्टर है, उस पर हम आपको एक पूरा डिटेल डेडिकेटेड session अलग से उपलब्ध करवाएँगे। मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट था, लेकिन लंबे समय से वहाँ का राजा महाराजा हरि सिंह एक हिंदू था। समझ में आया? इसके ऊपर की पूरी कहानी हम आपको अलग से पढ़ाएँगे। एक तमिल समस्या के बारे में भी यहाँ बात करना बड़ा आवश्यक है। 1950s के दशक में द्रविड़ मुनेत्र कड़गम लीडिंग पार्टी बनी और यह पार्टी दो बड़े आंदोलनों से जुड़ी हुई थी। जस्टिस पार्टी 1920 का नॉन ब्राह्मण मूवमेंट, इसीलिए तमिलनाडु में कास्ट इक्वालिटी से जुड़े आंदोलन काफी हुए हैं। और दूसरा है सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट, जो पेरियार यानी ईवीआर नायकर ने चलाया था। पेरियार का मतलब होता है great sage. Self respect movement में एंटी कास्ट एंटी रिलीजन की ऐसी किसी भी प्रथा को नहीं मानना जो जाति प्रथा में छोटे लोगों को जानवर बना के रखती है। यह बहुत बड़ी बात है, भारत में बहुत कम जगह इतने बड़े आंदोलन हुए हैं और वो तमिलनाडु में आज दिखता है उसका पॉजिटिव चेंज। जब डीएमके 1944 में अन्नादुरई और पेरियार ने द्रविड़ कड़गम बनाया फेडरेशन, 49 में वो स्प्लिट हो गया और अन्नादुरई अलग होके द्रविड़ मुनेत्र कड़गम बना गए। मुनेत्र मतलब प्रोग्रेसिव। डीएमके अंग्रेजों के खिलाफ था लेकिन राष्ट्रवादी था। इनिशियली डीएमके ने बोला हमें द्रविड़ नाडु चाहिए और हिंदी तो लाना ही मत यहाँ पे। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल चारों मिलकर इस क्षेत्र में द्रविड़ नाडु बनाएँगे, ये ओरिजिनल गोल था। और हिंदी को तो पूरी तरह से बैन करेंगे।
डीएमके धीरे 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 सॉफ्ट होती चली गई के कामराज की चीफ मिनिस्टरशिप के दौरान। और जब उन्नीस सौ बासठ का चीन युद्ध हुआ तो डीएमके ने भारत सरकार के पक्ष में अपना पूरा समर्थन दिया। जवाहरलाल नेहरू की सरकार ने सोलहवें संविधान संशोधन से राज्य को तोड़ के देश से अलग करना इसको अपराध बना दिया, सिसेशन को क्राइम बना दिया। फाइनली डीएमके ने वो विचार त्याग दिया। 1965 में जब हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाने की कगार पे शास्त्री जी ले आए थे, दक्षिण में बहुत हिंसक एंटी हिंदी आंदोलन हुआ, जिस वजह से सब कुछ डंप। तो Hindi is not the national language of India. मेरे साथ रिपीट कीजिए, हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा नहीं है। हिंदी सिर्फ एक आधिकारिक भाषा है भारत की, जैसे कि तमिल है, तेलुगु है या अंग्रेजी है। तो अगर आप इस गलतफहमी में जीते आए हैं आज तक कि हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा है, तो प्लीज उस गलतफहमी को दूर कर दीजिए। हिंदी नहीं है राष्ट्रभाषा। जिस किसी ने भी आपको वो बताया है उसने संविधान पढ़ा नहीं है। इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन का सबसे टफ पीरियड, ये हमने पिछले लेक्चर्स में कवर किया था, पिछले मॉड्यूल के, उसको यहां रिपीट कर रहे हैं ताकि आपके पास एक ही जगह सारे नोट्स रहें। पूरे इंटीग्रेशन प्रोसेस के जो प्रमुख किरदार वीपी मेनन, वप्पाला पंगुनी मेनन, अंग्रेजों के समय बहुत बड़े-बड़े पदों पर आपने काम किया। और सरदार पटेल के साथ राज्यों के इंटीग्रेशन का काम इनका सबसे बड़ा अचीवमेंट था। बलवंत राय मेहता, ये स्टेट पीपल कॉन्फ्रेंस के साथ जुड़े रहे लंबे समय तक, इनका नाम आज के लेक्चर में आया भी था, और बाद में पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस की स्टडी असेसमेंट और कमेटी में रहे। महाराजा हरि सिंह, जम्मू कश्मीर, और सरदार वल्लभ भाई पटेल, इनको हमने पिछले मॉड्यूल में डिटेल चैप्टर बना के पढ़ लिया था। अब आइए कुछ संवैधानिक प्रावधानों से आपको रूबरू करा दें। आज हम बात कर रहे हैं पार्ट वन की, यूनियन एंड इट्स टेरिटरी।
तेरह दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा का सबसे पहला सत्र संबोधित किया। बहुत ही ऐतिहासिक पल था। ड्राफ्टिंग कमेटी की तस्वीर भी आपके सामने है। ये हैं बेनेगल नरसिंह राव, जिन्होंने दुनिया भर के संविधानों का अध्ययन करके उनका जिस्ट निकाल के डॉक्टर आंबेडकर को दिया। 15 अगस्त की सुबह रात के 12 बजे ट्रिस्ट विद डेस्टिनी की स्पीच देते हुए प्रधानमंत्री नेहरू। 24 जनवरी 1950 को संविधान की ओरिजिनल कॉपी पर हस्ताक्षर करते हुए प्रधानमंत्री नेहरू। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के प्रेसिडेंट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हस्ताक्षर करते हुए। आइए अब आर्टिकल्स देख लीजिए। आर्टिकल वन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कहता है India that is Bharat shall be a union of states. Bharat अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा। The states and territories will be as given in the first schedule, and the territory will have territories of the state, UTs, other territories as acquired from time to time. <coughs> Article 2, admission और establishment of new states. Parliament ये काम कर सकती है, यूनियन में नए स्टेट्स को ला सकती है। आपको याद होगा हमने आपको कॉन्स्टिट्यूशन के मॉड्यूल में बताया था, नहीं है तो आज बता रहे हैं, आपको याद नहीं है और आप नए स्टूडेंट हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। India is an indestructible union, याद आ रहा है, of destructible states, yes और नो? तो विनाशनीय राज्यों का अविनाशनीय संघ है भारत। लेकिन America is an indestructible union of indestructible states. दोनों में बहुत फर्क है, क्योंकि वहाँ पे स्टेट्स ने मिलकर यूनियन बनाया था। इंडिया में स्टेट्स ने मिलकर यूनियन नहीं बनाया, एक अथॉरिटी ने किया है वो काम। आई होप आपको फर्क ध्यान रहेगा। कमेंट थ्रेड में जो माई के लाल हैं समझा दे भैया। आर्टिकल थ्री, नए राज्यों का गठन और वर्तमान राज्यों की क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन।
ये रहे फर्स्ट शेड्यूल के स्टेट्स, सारी सूची आपके सामने है। और फिर राज्यसभा में किसे कितनी सीटें मिलेंगी। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना का पूरा का पूरा झगड़ा हमने आपके लिए नौ पन्नों में लगा दिया है। इसको बारीकी से पढ़िएगा, पूरा समझ में आ जाएगा आपको। अब नया मॉड्यूल शुरू हुआ है, तो मेंस में ये वाला जो हम मॉड्यूल पढ़ रहे हैं आज, इससे जुड़े जितने भी क्वेश्चंस आएँगे, आ चुके हैं मतलब, वो आपके लिए हमने कलेक्ट किए हैं। अब अच्छे से देखो एक बार, सारे लेक्चर्स इस मॉड्यूल के, उनके ये मेंस के क्वेश्चन है। इनको आपको अपनी राइटिंग प्रैक्टिस करनी है इनके ऊपर। नौ पन्नों में कंपाइलेशन है पूरा। देख रहा है ना विनोद, कितने सवाल दिखा दिए सर ने। आ गए सारे समझ में? वेरी गुड। प्यारे दोस्तों, कल जब हम मिलेंगे सुबह सात बजे तो हम बात करेंगे लिंग्विस्टिक रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स की, और बाद में अगले लेक्चर में new states in India. Total now lectures में स्वतंत्रता पश्चात भारत का पूरा अध्ययन आपका कंप्लीट करवा दिया जाएगा। प्रीलिम्स के बहुत सारे क्वेश्चंस आगे आ रहे हैं, वो सब हम देखेंगे। फिलहाल हम आपसे कल मिलेंगे सुबह सात बजे। याद रखिए, कल शाम को छह बजे डीसीएस होगा, अगली क्लास दो घंटे की, और इस संडे आपको आपका अगला पावर ऑफ टेन मिल जाएगा। I wish you all the best. पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। तो हमारा नया मॉड्यूल आज सफलतापूर्वक शुरू हो गया और उसका पहला लेक्चर भी कंप्लीट हो गया। अब कल मिलेंगे लेक्चर टू में। नमस्कार, जय हिंद।